Hello everyone, welcome to StudyIQ. StudyIQ के इस वीडियो में मैं अप्रैल के 1000 में से 200 बेस्ट चुनिंदा क्वेश्चन आप तक लेकर आऊंगा। टोटल क्वेश्चन है 206। ये वीडियो मेरा बेस्ट वीडियो होता है महीने का, 5 लाख लोग इसे हर महीने देखते हैं और मैं काफ़ी एक्साइटेड रहता हूं इस वीडियो को लाने में, क्योंकि ये वीडियो एक तरफ है और पूरे महीने के वीकली वीडियो एक तरफ है। इतना ज़्यादा इसमें नॉलेज और वो होता है, तो आने वाले जो exam है उनमें आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा, खासकर SBI PO में। इसके अलावा बहुत सारे स्टेट बैंक वगैरह के exam हैं, बहुत सारे स्टेट के अपने exam हैं, जैसे पंजाब में PSSSB का exam है 6 तारीख को, क्लैट का exam है, AILT का exam है, उस सब में भी आपकी ये हेल्प करेगा। तो शुरू करते हैं वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले हम एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन, हमारे बहुत सारे पेन ड्राइव कोर्स आते हैं। जिस तरह आप ये वीडियो देख रहे हैं उस तरह आप पूरा कोर्स घर बैठे खत्म कर सकते हैं वीडियोस के रूप में। अगर आप कोई भी हमारा पेन ड्राइव कोर्स खरीदना चाहते हैं तो StudyIQ dot com पर विजिट कर सकते हैं। ये बिल्कुल ऑप्शनल बाय है, वरना आप फ्री वीडियोस का को भी एंजॉय कर सकते हैं। आप इंस्टाग्राम पे मुझसे जुड़ सकते हैं, मेरी आईडी है टायरलेस सोल। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। उस वर्चुअल असिस्टेंट का क्या नाम है जिसे small industries development bank of India ने अपने स्थापना दिवस पर लॉन्च किया था? इसका नाम है समृद्धि। समृद्धि। इसके अलावा उन्होंने संपर्क, संवाद, सुरक्षा और संप्रेषण, इन पे भी जोर दिया। यहीं पे मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा, एक अभी अभी थ्री आर सबमिट हुआ था कि हम थ्री आर का इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं जीवन को बेहतर बनाने में। तो ये तीन आर क्या होते हैं? ये होते हैं रिड्यूस, रीयूज और रिसाइकल। रिड्यूस, रीयूज और रिसाइकल। तो ये थ्री आर भी आपको याद रखने हैं। सिडबी जो बैंक है ये भारत में प्रधानमंत्री मुद्रा योजना भी चलाता है और इस बैंक के जो चेयरमैन हैं वो हैं मोहम्मद मुस्तफ़ा। मोहम्मद मुस्तफ़ा भारत में जो छोटे उद्योग हैं उनको लोन प्रोवाइड करता है सिडबी। इसके अलावा यहीं पे दूसरे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड असिस्टेंट्स के नाम क्या हैं? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का है जिसे बोलते हैं SBI, अ, इंटेलिजेंट असिस्टेंट यानी SIA। HDFC के दो हैं, एक तो है ईवा और एक है ईरा, ये रोबोटिक असिस्टेंट है। आईसीआईसीआई बैंक का है रोबोट जिसको बोलते हैं आईपैल। कोटक महिंद्रा बैंक के रोबोट को बोलते हैं केया। HDFC Ergo bank का जो है उसे बोलते हैं DIA और फेडरल बैंक को बोलते हैं फेड मोबाइल। ये बैंकों ने आजकल अपने अपने चैट बॉट या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर बेस्ड जो रोबोट हैं वो सब बना रखे हैं। HDFC bank Bharat का एकमात्र बैंक है जिसका मार्केट कैपिटलाइजेशन 100 बिलियन डॉलर से ज्यादा है, यानी कि 6.5 लाख करोड़ से ज्यादा है। और HDFC bank के अलावा दो कंपनी और हैं, एक तो है टाटा कंसल्टेंसी सर्विस जिसके चेयरमैन हैं एन चंद्रशेखरन, और दूसरी कंपनी है रिलायंस इंडस्ट्रीज, जिसके चेयरमैन है मुकेश अंबानी। तो ये तीन कंपनी है भारत में सिर्फ, और एक अकेला बैंक है एचडीएफसी, जिनका मार्केट कैपिटलाइजेशन 100 बिलियन डॉलर से ज्यादा है। हमारे जो बिजली मंत्री हैं और रिन्यूएबल एनर्जी मंत्री हैं आर के सिंह, उन्होंने अभी अभी आधारशिला रखी 60 मेगावाट क्षमता का नैतवार मोरी हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट। कौन से राज्य में बन रहा है? यह बन रहा है उत्तराखंड में। उत्तराखंड की राजधानी देहरादून है। यहाँ के मुख्यमंत्री हैं त्रिवेंद्र सिंह रावत। इनके जीवन पर एक किताब अभी अभी लिखी गई थी जिसका नाम है त्रिवेंद्र एक जिंदगी नामा खैरा सेन का सूरज। और उत्तराखंड में नंदा देवी है, वैली ऑफ फ्लावर्स हैं, ये दोनों वर्ल्ड हेरिटेज साइट हैं, नंदा देवी। और इसके अलावा यहाँ पे राजाजी टाइगर रिजर्व है और एक और टाइगर रिजर्व है जिसको बोलते हैं जिम कॉर्बेट। कर्नाटक के बाद भारत में उत्तराखंड में सबसे ज्यादा टाइगर हैं और तीसरे नंबर पे है मध्य प्रदेश में। ये टाइगर सेंसस हुआ था, तो इतना याद रख लीजिए। इनमें से नया हमारा अंग कौन सा है जिसको वैज्ञानिकों ने अभी अभी खोजा है? इसको बोलते हैं इंटरस्टिशियम। इंटरस्टिशियम। हमारी बॉडी में सबसे बड़ा ऑर्गन कौन सा है? तो आंसर है स्किन। दूसरा सबसे बड़ा कौन सा है? आंसर है लिवर। ये मत भूलना, ये याद रखना। कौन सी फुटबॉल टीम है जिसने संतोष ट्रॉफी जीत लिया? ये जो फाइनल हुआ था सॉल्ट लेक स्टेडियम कोलकाता में हुआ था। ये इनका छठा टाइटल है और इन्होंने बंगाल को हराया फाइनल में। ये टीम है केरल, केरल की टीम ने ये जीता है। वेरी इंपॉर्टेंट। केरल के दो इंपॉर्टेंट डांस हैं, एक तो है कथकली और एक है मोहिनी अट्टम। नीति आयोग ने एक 115 एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट स्कीम लॉन्च करी है। भारत में 115 पिछड़े हुए जिले हैं, तो वर्ड बैकवर्ड की बजाय इन्होंने वर्ड यूज कर दिया एस्पिरेशनल। इनका विकास किया जाएगा। तो 115 जो डिस्ट्रिक्ट हैं ये कितने पैरामीटर पर इनकी ranking की जाएगी, तो इनमें आपस में एक प्रतिस्पर्धा करवाई जाएगी जिससे ये कोशिश करें उस पर ऊपर उठने की। और 5 सेक्टर में ये पैरामीटर होंगे। एक तो होगा फाइनेंशियल इंक्लूजन, एक होगा हेल्थ एंड न्यूट्रिशन, एक एजुकेशन। इस तरह जो मेन मेन सेक्टर है उनके टोटल पैरामीटर हैं 49। अगर मैं पूछूं ये 115 एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट में सबसे ज्यादा डिस्ट्रिक्ट कौन से राज्य को मिले हैं, तो ये राज्य है सबसे ज्यादा जिसको मिले हैं वो है झारखंड। इसको 19 जिले मिले हैं, 19 डिस्ट्रिक्ट मिले हैं। दूसरे नंबर पे है बिहार, बिहार को मिले हैं 13, और तीसरे नंबर पे है इसमें छत्तीसगढ़ जिसे मिले हैं 10। पहले पे झारखंड 19, और झारखंड और बिहार और छत्तीसगढ़ को इस, इतने ज़्यादा इसलिए मिले हैं क्योंकि ये पिछड़े हुए डिस्ट्रिक्ट वो हैं जो या तो नक्सलवाद से प्रभावित हैं या सरकारी नीतियों से जो परेशान हैं, माओवाद काफ़ी है, टेररिज्म आतंकवाद है, उन सब पे, उन सबको भी प्रायोरिटी दी गई है। और नीति आयोग के जो वाइस चेयरमैन हैं वो है राजीव कुमार, और जो व्यक्ति ये फोटो में है ये नीति आयोग के सीईओ हैं, इनका नाम है अमिताभ कांत।
इनमें से राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड का चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर किसे अपॉइंट किया गया है? राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड का हेडक्वार्टर है विशाखापट्टनम में। विशाखापट्टनम जो है ये आंध्र प्रदेश में है और विशाखापट्टनम का जो रेलवे स्टेशन है उसे भारत का सबसे साफ रेलवे स्टेशन डिक्लेयर किया गया था और विशाखापट्टनम शहर भारत का तीसरा सबसे साफ शहर है इंदौर और भोपाल के बाद। तो इनका नाम है पी के रथ और राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड का हेडक्वार्टर है विशाखापट्टनम में। कुछ और इंपॉर्टेंट अप्रैल के महीने में जो अपॉइंटमेंट है उनको एक बार फटाफट देख लेते हैं। सुपर इंपॉर्टेंट, अनूप कुमार मित्तल ये चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर बने हैं नेशनल बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन कॉर्पोरेशन के, जिसको बोलते हैं एनबीसीसी। वेरी इंपॉर्टेंट। एक बात याद रखिए, कभी भी प्राइवेट कंपनियों के जो पोजीशन होती है वो exam में नहीं आते। आपसे कोई ये नहीं पूछेगा कि मान लो मिंत्रा कंपनी है, मिंत्रा कंपनी का नया मार्केटिंग ऑफिसर कौन बना, ये सब नहीं आते। सिर्फ सरकारी कंपनियों के और सरकारी में भी सिर्फ चेयरमैन लेवल तक के या मैनेजिंग डायरेक्टर या सीईओ, ये सब पूछे जाते हैं। न्यायमूर्ति जवाद रहीम ये बने हैं चेयरमैन राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण यानी नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल के। राकेश कुमार वत्स चेयरमैन बने हैं नेशनल फार्मास्यूटिकल प्राइसिंग अथॉरिटी यानी एनपीपीए के। राजेश रंजन ये डायरेक्टर जनरल बने हैं सीआईएसएफ के यानी सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स, जो हमारे रेलवे स्टेशन, एयरपोर्ट, हमारी इंडस्ट्रीज वगैरह को प्रोटेक्ट करता है। चंद्रशेखर घोष ये बंधन बैंक के मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ, ये दोबारा चुन लिए गए हैं, पहले भी यही थे अब भी यही हैं। भानु प्रताप शर्मा ये चेयरमैन बने हैं बैंक्स बोर्ड ब्यूरो के। बलराम भार्गव ये डायरेक्टर जनरल बने हैं Indian council of medical research के। ये पोजीशन खाली हो गई थी क्योंकि सौम्या स्वामीनाथन ये थी पहले, लेकिन अब सौम्या स्वामीनाथन बन गई हैं वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की डेप्यूटी डायरेक्टर जनरल, जो वहां पे दूसरा सबसे ऊंचा पद होता है। और वहां के डायरेक्टर जनरल कौन है डब्ल्यू एच ओ के? टेड्रोस आधानोम, जो इथोपिया के हैं। और डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर है जेनेवा में, जेनेवा है स्विट्जरलैंड में। सुरेश कुमार बने हैं chairman managing director Coal India के, वेरी इंपॉर्टेंट। दिलीप चिनॉय ये फिक्की के बने हैं सेक्रेटरी जनरल, इन्होंने संजय बारू को रिप्लेस करा है। तो ये अगर नो अपॉइंटमेंट आपने याद रख ली तो इसके अलावा कोई और याद रखने की आवश्यकता नहीं है। यहां एक छोटी सी चीज बता देता हूं आपको, ये चंद्रशेखर घोष को आदित्य घोष से कंफ्यूज मत करना। आदित्य घोष इंडिगो एयरलाइन के प्रेसिडेंट थे और अब ये रिटायर हो गए हैं। चलिए, वित्त मंत्रालय ने अभी अभी कौन से रुपए का सिक्का निकाला जो सिखों के गुरु थे श्री गुरु गोविंद सिंह जी, उनके 350वीं वर्षगांठ पर, बर्थ एनिवर्सरी पर। यह सिक्का था 350 रुपए का, 350 रुपीज का। हरियाणा का जो एजुकेशन डिपार्टमेंट है, शिक्षा विभाग, उन्होंने जो सीनियर सेकेंडरी गर्ल्स स्कूल है उसे शहीद major Vikas Yadav senior secondary school उसका नामकरण करा है। ये कहां पे है, कौन से डिस्ट्रिक्ट में है ये शहीद major Vikas Yadav senior secondary school? ये है कोसली में, और कोसली पड़ता है रेवाड़ी डिस्ट्रिक्ट में, रेवाड़ी डिस्ट्रिक्ट। हरियाणा का एक और news में आया था अभी अभी, सोनीपत, क्योंकि सोनीपत में बनी है वर्ल्ड डिजाइन यूनिवर्सिटी।
और सोनीपत की ही है अनु कुमारी, जो UPSC में rank टू आया है जिनका इस बार, वो भी सोनीपत की हैं। और अनु कुमारी को हरियाणा की सरकार ने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। और हरियाणा की सरकार ने मीजल और रुबेला, ये दो रोग होते हैं हमारी त्वचा के, हमारी स्किन के, मीजल और रुबेला, इनके लिए बनाया है ब्रांड एम्बेसडर। इनसे निपटने के लिए जो टीकाकरण होगा, वैक्सीनेशन प्रोग्राम, एक तो बनाया है गौरी शेरॉन को, शूटर है ये गौरी शेरॉन, और एक है मनु भाकर। मनु भाकर झज्जर की हैं और कॉमनवेल्थ में गोल्ड मेडल भी जीता है। इंडियन सेलुलर एसोसिएशन के हिसाब से भारत कौन से कंट्री को पीछे छोड़ के दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा मोबाइल फोन निर्माता बन गया है? भारत ने पीछे छोड़ा वियतनाम को, वियतनाम को। तो अब नंबर वन है चाइना, नंबर दो है वियतनाम, और नंबर दो है इंडिया, मतलब पहले था वियतनाम, नंबर दो इंडिया, और नंबर तीन हो गया है वियतनाम। और अगर मैं स्टील की बात करूं, जिसको बोलते हैं क्रूड स्टील, कच्चा इस्पात, तो नंबर वन उसमें चाइना था, नंबर दो जापान था, नंबर तीन इंडिया था। तो भारत ने जापान को पीछे छोड़ के अब स्टील में भारत हो गया है दूसरा सबसे बड़ा क्रूड ऑयल प्रोड्यूसर। अब कमेंट्स में लिख के ये बताइए, भारत के स्टील मंत्री कौन है, स्टील मिनिस्टर, कमेंट्स में लिख के बताइए। कौन सा कंट्री है जिसने एक न्यूक्लियर कैपेबल यानी नाभिकीय क्षमता वाला इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल जिसका नाम है सरमत, उसका लॉन्च करा है, उसको टेस्ट फायर करा है? ये है रशिया। रशिया का एक रॉकेट है जिसको बोलते हैं सोयूज, इसका नाम याद रखिए। रशिया का जो राष्ट्रपति होता है छह साल के लिए चुना जाता है, अमेरिका का राष्ट्रपति चार साल के लिए चुना जाता है, और भारत और चीन का राष्ट्रपति पांच साल के लिए चुना जाता है। तो व्लादिमीर पुतिन छह साल के लिए चुने गए हैं और डोनाल्ड ट्रंप चार साल के लिए, और शी जिनपिंग जो है वो पांच साल के लिए, और रामनाथ कोविंद पांच साल के लिए। तो आंसर है रशिया। रशिया की राजधानी क्या है? मॉस्को। और मॉस्को में दो महीने के बाद खेला जाएगा वर्ल्ड कप फुटबॉल का, यह भी याद रखिए। 2018 का फीफा फुटबॉल वर्ल्ड कप होगा मॉस्को में। कौन से कंट्री की ऑपोजिशन पार्टी है जिसने मना कर दिया है भारत को कि भाई एजम्पशन आइलैंड हम देने वाले थे भारत को मिलिट्री बेस बनाने के लिए, अब नहीं देंगे, तो ये इन्होंने ब्लॉक कर दिया है। ये कंट्री है सेशल्स। सेशल्स की राजधानी है विक्टोरिया, और अब भारत को ऐसा लगता है कि असम्पशन आइलैंड जो है वो नहीं मिलेगा। इसी तरह एक और कंट्री है मॉरिशस, तो मॉरिशस से भारत को मिलने वाला है Chagos island, Chagos island. Oman से भारत को मिला है Duqm port, D U Q M, Duqm port. कितने कीर्ति चक्र राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने दिए राष्ट्रपति भवन में जो समारोह हुआ था उसमें? इन्होंने दिए तीन कीर्ति चक्र, थ्री। किस किस को मिला ये? आ, ये मिले commander Chetan Cheeta, major David Manlun और मेजर विनय बिष्ट, तीन लोगों को मिले हैं। और सत्रह दिए शौर्य चक्र और चौदह दिए परम विशिष्ट सेवा मेडल।
हमारा आयकर विभाग यानी सीबीडीटी, उसने पैन कार्ड, आपका जो परमानेंट अकाउंट नंबर है उसे आधार कार्ड से जोड़ने के लिए जो डेडलाइन थी वो बढ़ा के कितनी कर दी है? पहले 31 मार्च थी, अब बढ़ा के कर दिया है 30 जून। कमेंट्स में लिख के ये बताइए कि जो पैन नंबर होता है आपका उसमें कितने अंक होते हैं, कितने अंक या अल्फाबेट जो भी है कितने उसका बना होता है, कमेंट्स में लिख के बताओ। National highway authority of India जो भारत में राजमार्ग और राजकीय मार्ग बनाता है, यानी सेंट्रल जो स्टेट हाईवे और सेंट्रल हाईवे होते हैं वो बनाता है, उसने एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के साथ मिलकर एक ग्रीन कॉरिडोर बनाने का निर्णय लिया है। ये ग्रीन कॉरिडोर कहां बनेगा? ये बनेगा वाराणसी में, और ये नेशनल हाईवे 56 और नेशनल हाईवे 29 को कनेक्ट करेगा। लगभग 16 किलोमीटर का ये रोड होगा। और वाराणसी का पुराना नाम है बनारस, आप जानते ही होंगे। और वाराणसी प्रधानमंत्री मोदी का चुनाव क्षेत्र भी है। और वाराणसी को स्मार्ट सिटी बनाएगा क्योटो। क्योटो। अभी एक काशी विश्वनाथ कॉरिडोर भी बन रहा है यहाँ पे, जिसको लेके काफी विवाद चल रहा है। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के चेयरमैन हैं गुरु प्रसाद मोहपात्रा, गुरु प्रसाद मोहपात्रा। और हमारे नागरिक उड्डयन मंत्री हैं सुरेश प्रभु। नैसकॉम की नई प्रेसिडेंट कौन बनी है? तो नैसकॉम की प्रेसिडेंट बनी है देवजनी घोष। एक इंपॉर्टेंट बात, नैसकॉम का चेयरमैन भी बदल गया है। पहले थे रमन रॉय और अब हैं रिशाद प्रेमजी नए चेयरमैन, और वाइस चेयरमैन हैं नए केशव मुरुगेश। केशव मुरुगेश। भारत और पाकिस्तान ने डिसाइड करा है कि एक दूसरे के राजदूतों को वो परेशान नहीं करेंगे। इसको लेके काफी विवाद चल रहा था, वार्ता से सुलझाएंगे, बातें करके सिचुएशन को ठीक करेंगे। तो आपको बताना है कि भारत का उच्च आयुक्त राजदूत पाकिस्तान में कौन है? इनका नाम है अजय बिसरिया। अजय बिसरिया। और उल्टा पूछूं तो पाकिस्तान का राजदूत कौन है भारत में? तो आंसर है सोहेल महमूद। सोहेल महमूद। कौन से खिलाड़ी हैं जिनका मोम का पुतला, वैक्स स्टैचू, ये मैडम टुसाउड दिल्ली, दिल्ली में लगाया जाएगा? ये खिलाड़ी हैं विराट कोहली। इनसे पहले कपिल देव, सचिन तेंदुलकर, क्रिस्टियानो रोनाल्डो वगैरह, इनका पुतला यहाँ ऑलरेडी अवेलेबल है। इसके अलावा करण जौहर की बात करें, मशहूर निर्माता निर्देशक करण जौहर, ये पहले भारतीय फिल्म मेकर हैं जिनका मोम का पुतला मैडम टुसाओ लगाएगा। वी श्री हर्षा का निधन हो गया, ये कौन थे? ये एक पत्रकार थे। ये इसको बोलते हैं ओबिचुअरी। तो एक से दो क्वेश्चन ओबिचुअरी से हर बार आते हैं। तो मैं आपको बता देता हूं इंपॉर्टेंट व्यक्ति जिनका निधन हुआ April 2018 के महीने में। कोलाम अजीत एक्टर थे, राजकिशोर एक्टर, भीमसेन खुराना एनिमेटर यानी कार्टूनिस्ट, जेम्स अजोंगो ये साउथ सूडान के आर्मी चीफ थे। साउथ सूडान की राजधानी है जूबा और सूडान की राजधानी है खार्तुम। दोनों में कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, अलग-अलग देश हैं सूडान और साउथ सूडान। मुनीन बरुआ ये असम के फिल्म मेकर थे। एफ्रेन रियोस मॉन्ट ये ग्वाटेमाला के डिक्टेटर तानाशाह थे ग्वाटेमाला के। सीवी राजेंद्रन ये एक फिल्म डायरेक्टर थे। स्टीफन बोचो फिल्म प्रोड्यूसर और राइटर। रे विल्किंस ये फुटबॉल खिलाड़ी थे, कई बड़े-बड़े क्लब्स के लिए खेले जैसे चेल्सी वगैरह।
राजेंद्र सच्चर, ये हमारे दिल्ली हाई कोर्ट के पूर्व चीफ जस्टिस थे और एक सच्चर कमेटी रिपोर्ट बनी थी जिसने ये बताया था कि भारत में जो मुस्लिम हैं वो काफ़ी अभी आर्थिक और सामाजिक तौर पर पिछड़े हुए हैं। आर के दोरेंद्र सिंह, ये मणिपुर के पूर्व मुख्यमंत्री थे, very important. E N Ram Mohan, ये बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, सीमा सुरक्षा बल के पूर्व चीफ थे, डायरेक्टर जनरल थे। बारबरा बुश, ये जॉर्ज डब्ल्यू बुश की मदर थी और जॉर्ज एच डब्ल्यू बुश की पत्नी थी, former US first lady. V Shri Harsha पत्रकार, गुलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा पत्रकार, सुरेंद्र निहाल सिंह पत्रकार, टीवीआर शेनॉय पत्रकार, शकुंता महावाल और एम एस रवि दोनों पत्रकार। इसके अलावा वकील थे निरंजन थॉमस आल्वा, एक मशहूर पेंटर राम कुमार, हेमचंद यादव थे नेता और धर्मपाल चौधरी थे नेता। कौन सी कंपनी है जिसने एक नया मंच बनाया है जिसका नाम है women in tech? Women in tech को बनाया है आरबीएस इंडिया ने। इस पे चर्चा होगी स्टेम के बारे में, और स्टेम बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। एस से साइंस, टी से टेक्नोलॉजी, ई से इंजीनियरिंग और एम से मैथ, इन चारों चीजों पे चर्चा होगी। कौन सी सैटेलाइट है जो चाइना ने दागी, लॉन्च करी अपने लॉन्ग मार्च थ्री बी रॉकेट से? ये सैटेलाइट नेविगेशन सिस्टम के लिए किया है इन्होंने। ये सैटेलाइट है बीडू थ्री, बीडू थ्री। कौन से राज्य की सरकार ने 181 Sakhi toll free helpline number start करा है महिलाओं के लिए? यह करा है असम की सरकार। असम, असम का स्टेट एनिमल है वन हॉर्न राइनो, और असम में मानास, काजीरंगा दो सबसे इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क हैं और दोनों वर्ल्ड हेरिटेज साइट हैं, दोनों। कौन सा स्मॉल फाइनेंस बैंक है जो भारत में अभी अभी स्टार्ट हो गया है, नया, सबसे लेटेस्ट? इसके मैनेजिंग डायरेक्टर हैं अजय कन्वल और ये है जन स्मॉल फाइनेंस बैंक। इसका हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में। World autism awareness day. Autism होता है जब दिमागी तौर पर कोई उतना सशक्त नहीं होता, ऑटिज्म न्यूरो डिसऑर्डर होता है, तो उसके बारे में जागरूकता फैलाने के लिए दिन मनाया गया 2 अप्रैल को। इसका थीम क्या था? इसका थीम था empowering women and girls with autism, empowering women and girls with autism. और ये है इंपॉर्टेंट डे जो आपको याद रखने हैं अप्रैल में मेनली, और दो मैंने आपको उसमें भी बताए हैं मार्च के आखिरी हफ्ते के। 25 मार्च को international day of remembrance of the victims of the slavery and trans Atlantic slave trade, जो गुलाम, गुलामी का शिकार जो लोग थे उनको याद करने के लिए मनाते हैं 25 मार्च को। वर्ल्ड थिएटर डे 27 मार्च, आर्मी मेडिकल कॉप्स का रेजिंग डे था 3 अप्रैल को। इंटरनेशनल माइन अवेयरनेस डे चार अप्रैल। नेशनल मैरीटाइम डे, राष्ट्रीय समुद्री दिवस पाँच अप्रैल, और ये इनके थीम है। इंटरनेशनल माइन अवेयरनेस डे का थीम था advancing protection peace and development. National maritime day का Indian shipping and ocean of opportunity. छह अप्रैल को international day of sport for development and peace. सात अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय स्वास्थ्य दिवस, वर्ल्ड हेल्थ डे, इसका थीम था universal health coverage everyone everywhere. सात अप्रैल को international day of reflection on the genocide in Rwanda. Rwanda में इसकी राजधानी है किगाली, अफ्रीका का देश है, और यहाँ पे हुतू और तुत्सी के बीच में एक संहार हुआ था, जनसंहार। सारे हुतुओं ने मिलकर सारे तुत्सियों को खत्म कर डाला था और लाखों लोग मारे गए थे। उन्नीस सौ चौरानवे की बात है शायद, चौरानवे या तिरानवे की बात होगी। आठ अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय रोमानी डे, दस अप्रैल को world homeopathy day, very important. ग्यारह अप्रैल को नेशनल सेफ मदरहुड डे, इसका थीम था रेस्पेक्टफुल मैटरनिटी केयर। और बारह अप्रैल को international day of human space flight. पहले व्यक्ति जो अंतरिक्ष में गए थे वो थे यूरी गागरिन। सत्रह अप्रैल को वर्ल्ड हीमोफीलिया डे, इसका थीम था sharing knowledge makes us stronger. अठारह अप्रैल को international day for monuments and sites, world heritage day भी इसे बोलते हैं। भारत में छत्तीस वर्ल्ड हेरिटेज साइट हैं। सबसे ज्यादा वर्ल्ड हेरिटेज साइट है इटली में तिरपन, दूसरे नंबर पे चाइना में बावन। हेरिटेज फॉर जनरेशंस। उन्नीस अप्रैल को world liver day, riding new wave in liver diagnosis staging and treatment. बीस अप्रैल को United Nation Chinese day, Chinese भाषा के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ की छह भाषाएं हैं, उनमें से एक है चाइनीज। चाइनीज भाषा का दूसरा नाम है मैंडेरिन। इक्कीस अप्रैल को नेशनल सिविल सर्विस डे। इक्कीस अप्रैल को ही दो दिन और होते हैं, एक एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोफेशनल्स डे और एक world creativity and innovation day. बाईस अप्रैल को इंटरनेशनल मदर अर्थ डे, इसका थीम था प्लास्टिक पॉल्यूशन को खत्म करो। तेईस अप्रैल को इंग्लिश और स्पेनिश भाषा के लिए दिवस होता है यूएन का। तेईस अप्रैल को ही होता है world book and copyright day, इसका थीम था रीडिंग इज माई राइट. चौबीस अप्रैल को world day for laboratory animals. चौबीस अप्रैल को ही नेशनल पंचायती राज डे, हमारे पंचायती राज के मंत्री हैं नरेंद्र सिंह तोमर। पच्चीस अप्रैल को वर्ल्ड मलेरिया डे। तो आई होप वो क्लियर होगा। कौन से राज्य की सरकार है जिन्होंने एक क्राइम ब्रांच बनाने का निर्णय लिया है जो क्राइम को कम करेगी? यह निर्णय लिया है अभी अभी त्रिपुरा की सरकार ने। त्रिपुरा के मुख्यमंत्री काफी फेमस हैं आजकल, उनका नाम है बिप्लब कुमार देव। और त्रिपुरा का जो स्टेट एनिमल है वो है फायरेज लंगूर, फायरेज लंगूर। यहाँ की राजधानी है अगारतला। कौन सा पाकिस्तान की खुद की बनाई हुई क्रूज मिसाइल है जो उन्होंने टेस्ट फायर करी अभी अभी? इसकी क्षमता है 450 किलोमीटर की और ये है बाबर। पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री नवाज शरीफ को वहां के सुप्रीम कोर्ट ने बैन कर दिया है। अब वो वहां पूरी जिंदगी प्रधानमंत्री पद पे नहीं रह सकते, चुनाव भी नहीं लड़ सकते। करप्शन में पकड़े गए हैं वो, जो पनामा में पे, पेपर लीक हुए थे उन सब में उनका नाम आया था। और पाकिस्तान के अभी प्रधानमंत्री हैं शहीद खक्कान अब्बासी, शहीद खक्कान अब्बासी। और पाकिस्तान में सबसे ताकतवर आदमी होता है वहां की आर्मी का चीफ, वो हैं जनरल कमर जावेद बजवा।
कमर जावेद बजवा। कौन से राज्य के मुख्यमंत्री ने अनाउंस करा है कि जो सरकारी कर्मचारियों की रिटायरमेंट एज है वो 60 से बढ़ा के कर दी है बासठ? ये अनाउंस करा है मध्य प्रदेश की सरकार ने। शिवराज सिंह चौहान यहाँ के मुख्यमंत्री हैं और मध्य प्रदेश के जो गवर्नर हैं वो हैं आनंदीबेन पटेल। आनंदीबेन पटेल पहले गुजरात की मुख्यमंत्री थी किसी समय में। और मध्य प्रदेश में एक इंपॉर्टेंट डैम है, Indira Sagar dam. Indira Sagar dam Khandwa district में है, नर्मदा नदी के ऊपर बना हुआ है। और नर्मदा नदी के ऊपर एक और डैम है, सरदार सरोवर डैम, पर वो गुजरात में है। कौन सी स्पेस एजेंसी है जिसने अनाउंस करा है कि वो एक ग्रेस एफओ मिशन करेगी, यानी gravity recovery and climate experiment follow on mission करेगी? ये अनाउंस करा है नासा ने। नासा ने। धरती पे कुछ ठंडे इलाके होते हैं जहां हमेशा बर्फ जमी रहती है, उन्हें बोलते हैं क्रायोस्फीयर। तो नासा क्रायोस्फीयर को स्टडी करना चाहती है ग्रेस एफओ मिशन से। कोटक महिंद्रा बैंक, ये जो बैंक है ये भारत का दूसरा सबसे बड़ा प्राइवेट बैंक बन गया है एचडीएफसी के बाद अभी अभी। और कोटक महिंद्रा बैंक जो है इसने इंडिया का पहला artificial intelligence powered voice bot banking sector में लगाया है। क्या नाम है इसका? ये हिंदी और इंग्लिश दोनों में बातें करेगा आपसे। इसका नाम है किया। इस बैंक के मैनेजिंग डायरेक्टर हैं उदय कोटक। अब आपके लिए आज का तीसरा सवाल, एक उदय कोटक कमेटी बनी थी, उदय कोटक कमेटी क्यों बनी थी? कमेंट्स में लिख के बताओ। Miami open men single title किसने जीता? बात हो रही है टेनिस की। इसको जीता जॉन इस्नर ने और ये अमेरिका के टेनिस खिलाड़ी हैं। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, जिनका असली नाम है अजय सिंह बिष्ट, उत्तराखंड में जन्म हुआ था इनका। तो योगी आदित्यनाथ ने उद्घाटन करा भारत का सबसे ऊंचा सड़क, सबसे एलिवेटेड रोड, जिसका नाम है हिंडोन एलिवेटेड रोड। कहां पे किया यह उद्घाटन? यह किया गाजियाबाद में। गाजियाबाद 10 किलोमीटर लंबा है और 227 खंभों पे टिका हुआ है ये रोड। ये उत्तर प्रदेश गेट को राजेंद्र एक्सटेंशन से जोड़ेगा। 11,000 करोड़ रुपए का खर्चा आया इसमें, तो ये याद रखिए। और उत्तर प्रदेश में एक डैम है जिसको बोलते हैं रिहान डैम। ये रिहान नदी पे बना हुआ है जो सोन नदी की एक सहायक नदी है और ये सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट में है। इनमें से पहली महिला कौन बनी है जो यूएन पॉलिटिकल affairs को हेड करेगी, उनकी अध्यक्ष बनी है, पहली बार महिला को बनाया है। इनका नाम है Rosemary DiCarlo. United Nation बना था 24 अक्टूबर को। तो कोई पूछे कि भाई यूनाइटेड नेशन सक्सेसफुल रहा कि नहीं, बिल्कुल सक्सेसफुल रहा। थर्ड वर्ल्ड वॉर अभी तक नहीं हुआ, तो इसका श्रेय यूनाइटेड नेशन को देना पड़ेगा हमें। इसका हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क को, न्यूयॉर्क में ही हेडक्वार्टर है यूनिसेफ का।
कौन सा एयरपोर्ट है जिसे सबसे साफ एयरपोर्ट का अवार्ड मिला? सबसे साफ एयरपोर्ट भारत का कौन सा है? एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने ये अवार्ड दिया है। ये है मैंगलोर एयरपोर्ट। मैंगलोर एयरपोर्ट है कर्नाटक में। कर्नाटक में एक बहुत इंपॉर्टेंट मंदिर है, विरूपाक्ष मंदिर। ये exam में आता है। विरूपाक्ष मंदिर जिस जगह पे है उसे बोलते हैं पटडकल, और पटडकल एक वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। कर्नाटक में हम्पी भी है, हम्पी भी वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। कर्नाटक में भारत में सबसे ज्यादा एलिफेंट है, सबसे ज्यादा टाइगर है, और अभी चुनाव भी होने वाला है यहाँ। कर्नाटक का स्टेट एनिमल ही एलिफेंट है। कर्नाटक, केरल और झारखंड तीनों का स्टेट एनिमल एलिफेंट है। कौन से भारत के दो मानवाधिकारों के एडवोकेट्स हैं जिन्हें कॉमनवेल्थ यूथ अवार्ड मिला है? दो हैं, एक है मृणालिनी दयाल और एक है योगेश कुमार। तो आंसर है वन एंड फोर। कॉमनवेल्थ जो होता है इसमें तिरपन कंट्री आते हैं और इनका जो कॉमनवेल्थ गेम भी होते हैं जिनमें ये सारे कंट्री भाग लेते हैं। और इस बार कॉमनवेल्थ गेम में सबसे ज़्यादा मेडल जीते ऑस्ट्रेलिया ने, दूसरे नंबर पे इंग्लैंड, तीसरे नंबर पर रहा भारत। कॉमनवेल्थ जो होता है उसकी हेड अभी तक थी क्वीन एलिजाबेथ, लेकिन अब बन गए हैं प्रिंस चार्ल्स। कौन सा स्पोर्ट्स फेडरेशन है जिसने एक मोबाइल ऐप बनाया है स्काउट मी, मुझे खोजो, टैलेंट को खोजने के लिए? स्काउट मी बनाया है ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन ने, AIFF। इसके प्रेसिडेंट कौन है? प्रफुल्ल पटेल। अब कमेंट्स में लिख के ये बताओ, ये आपका चौथा सवाल है, हेमंता बिस्वा शर्मा, हेमंता बिस्वा शर्मा कौन सी भारत की स्पोर्ट्स अथॉरिटी है जो उसके प्रेसिडेंट है? कमेंट्स में लिख के बताओ। कौन सी स्पेस एजेंसी है जिसने इनसाइट मिशन स्टार्ट करा है? इनसाइट मिशन मंगल ग्रह को स्टडी करने के लिए करा है। इनसाइट की फुल फॉर्म है interior exploration using seismic investigation, geodesy and heat transport. पूरी फुल फॉर्म याद रखने की आवश्यकता नहीं है। यह मिशन है नासा का। नासा का मिशन का क्या नाम है? इनसाइट। ये मंगल ग्रह को स्टडी करना चाहते हैं। धरती के सबसे नजदीक कौन कौन है, मंगल ग्रह या शुक्र ग्रह? तो आंसर है, आप जानते हैं धरती जो है वो मंगल और शुक्र के बीच में है, तो धरती के सबसे नजदीक है वीनस, ना कि मार्स। ये भी आपको याद रखना है। इनमें से sports person of the year Telangana sports journalist association awards हुए, उसमें साल की सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी का अवार्ड किसे मिला? इनका नाम है मिथाली राज, और मिथाली राज भारतीय क्रिकेट टीम की कैप्टन है। और अगर मैं बात करूं बेस्ट मेल खिलाड़ी और बेस्ट फीमेल खिलाड़ी, ये तो sports person of the year हो गई। बेस्ट मेल खिलाड़ी का अवार्ड मिला किदम्बी श्रीकांत को और बेस्ट फीमेल खिलाड़ी पीवी सिंधु। कौन से राज्य का एक मुर्गा है जिसको बोलते हैं कड़कनाथ मुर्गा, इसे ज्योग्राफिकल इंडिकेटर टैग मिल गया है? यह है मध्य प्रदेश का। ये मेनली झबुआ में पाया जाता है। मध्य प्रदेश का झबुआ जो डिस्ट्रिक्ट है, जहां मेनली आदिवासी रहते हैं, जो ट्राइबल एरिया है, वहां पे ये पाया जाता है। National annual rural sanitation survey हुआ, इसके हिसाब से कितने भारत के ग्रामीण घर हैं जो टॉयलेट जिनको अवेलेबल है और जो उनको एक्सेस टू टॉयलेट्स है लेकिन वो उन्हें यूज करते हैं, ये है 93%, 93%।
इनमें से इजिप्ट के राष्ट्रपति दोबारा कौन बन गए हैं? इनका नाम है Abdel Fattah al Sisi. Egypt के बारे में केरो राजधानी है यहाँ की, ये पूछा जा सकता है। इजिप्ट के एक खिलाड़ी हैं जो बहुत चर्चा में है, जिनका नाम है Mohamed Salah. Liverpool football club के लिए खेलते हैं। इन्हें बेस्ट खिलाड़ी का अवार्ड मिला है इंग्लैंड के, यानी PFA English cricketer, English footballer of the year का अवार्ड मिला है। और इजिप्ट में नील नदी बहती है, cradle of the Nile, gift of the Nile, कई सारे नाम हैं इसके। यहाँ पे एक तहरीर स्क्वायर भी है। इजिप्ट के पिरामिड बहुत फेमस हैं, जिन्हें दुनिया का अजूबा बोलते हैं। Which hot metallic earth size planet, धरती जितना ही बड़ा एक ग्रह अभी अभी वैज्ञानिकों ने खोजा है, इसका क्या नाम है? ये धरती से 260 मिलियन यानी 26 करोड़ प्रकाश वर्ष दूर है, 26 करोड़ लाइट ईयर अवे दूर। आप मतलब इमेजिन भी नहीं कर सकते कितना दूर है। इसका नाम है K two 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 nine B, K two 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 nine B. केंद्र सरकार ने एमओयू साइन करा है यूके के साथ, यूनाइटेड किंगडम के साथ और नॉर्दर्न आयरलैंड के साथ। किसमें कॉपरेट करेंगे? हम कॉपरेट करेंगे ऑर्गेनाइज क्राइम में, संगठित अपराध को रोकने के लिए भारत और यूके और नॉर्दर्न आयरलैंड एक दूसरे की मदद करेंगे। नॉर्दर्न आयरलैंड की राजधानी है बेलफास्ट और रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड की राजधानी है Dublin. Republic of Ireland UK का हिस्सा नहीं है, नॉर्दर्न आयरलैंड इसका यूके का हिस्सा है। और ये सारे एमओयू हैं जो हमने विभिन्न कंट्री से साइन करे हैं, ये रट लो अच्छे से। कनाडा में के साथ हमने साइन करा है IPR, intellectual property right, cross border partnership focused on research excellence. Azerbaijan exemption from visa requirement for official. Iran के साथ ट्रेड रेमेडी मेजर, संयुक्त अरब अमीरात के साथ रेल सेक्टर में, अफगानिस्तान के साथ फूड सेफ्टी, दक्षिण कोरिया के साथ भारतीय जो समुद्री नाविक हैं, भारतीय नाविक, उनको रोजगार देने के लिए, मोरक्को के साथ खनिजों के खनन के लिए मिनरल एक्सप्लोरेशन, यूके और नॉर्दर्न आयरलैंड के साथ इलीगल माइग्रेंट्स, और साथ में जैसा मैंने बताया जो संगठित अपराध को रोकने के लिए। स्वाजीलैंड, इस देश के राजा ने इस देश का नाम पलट के कर दिया है ई स्वातिनी, स्वाजीलैंड के राजा ने। Health and medicine and visa department, Zambia के साथ double taxation avoidance agreement, judicial cooperation, mutual visa waiver and entrepreneurship development institute, चार एमओयू हुए हैं। बांग्लादेश के साथ इन सब में हम एक जिसे कहते हैं पाइपलाइन बिछाएंगे नुमालीगढ़ से पर्वतीपुर। नुमालीगढ़ असम में है, पर्वतीपुर बांग्लादेश में है। यहाँ तक एक लगभग 120 या 123 किलोमीटर की कुछ पाइपलाइन है, ये बिछेगी। तिमोर लेस्ते एक देश है, इसके साथ हेल्थ केयर में, एरिट्रिया के साथ फॉरेन ऑफिस कंसल्टेशन, स्वीडन के साथ innovative part innovation partnership for a sustainable future, Denmark के साथ smart urban development, animal husbandry, food safety, agriculture research, Iceland के साथ establishment of ICCR chair for Hindi language, और यूके के साथ इतने सारे। तो यूके में आपको पता होगा सी एच ओ जी एम में भी प्रधानमंत्री गए थे, मोदी गए थे, और यूके की जो प्रधानमंत्री हैं वो हैं थेरेसा मे।
Cabinet committee on economic affair ने एक इंटीग्रेटेड स्कीम स्टार्ट करी है स्कूल एजुकेशन के लिए। ये पुरानी कौन सी स्कीम्स को खत्म कर देगी, यानी पुरानी ये सारी स्कीम इनमें समा जाएंगी। कौन सी स्कीम है? राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान, सर्व शिक्षा अभियान, टीचर एजुकेशन टीई। आंसर है ऑल ऑफ द अबव। अब ये सारी खत्म हो गई हैं, इनकी बजाय बस एक बच गई है जो है integrated scheme for school education. Is very important. कौन से फार्मूला वन ड्राइवर हैं जिन्होंने इस सीजन की पहली रेस ऑस्ट्रेलियन ग्रां प्री को जीत लिया? ये फरारी गाड़ी चलाते हैं और इनका नाम है सेबेस्टियन वेटल। सेबेस्टियन वेटल। और अभी तक चार रेस हुई हैं इस सीजन में, चार रेस हुई हैं अब तक। तो ऑस्ट्रेलियन तो बता दी पहली थी। बहरीन ग्रां प्री जीती है सेबेस्टियन वेटल ने अगेन। चाइनीज ग्रां प्री जीती है डैनियल रिकियार्डो ने। डैनियल रिकियार्डो कौन सी गाड़ी चलाते हैं? Red Bull. Azerbaijan Grand Prix Lewis Hamilton ने जीती है, ये मर्सिडीज चलाते हैं। हमारी फूड प्रोसेसिंग मंत्री हरसिमरत कौर बादल, इन्होंने राजस्थान का पहला मेगा फूड पार्क कौन से डिस्ट्रिक्ट में उसका उद्घाटन किया? यह बना है अजमेर में। अजमेर में बना है ये, और इसमें 113 करोड़ रुपए का खर्चा आया है। अगर पूछें अजमेर में कहां बना है तो आंसर है रूपनगढ़, रूपनगढ़ गांव में बना है। इनमें से नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल का एक्टिंग चेयरमैन कौन बना है? इनका नाम है जस्टिस जवाद रहीम। ये कर्नाटक हाई कोर्ट के जज रहे हैं पहले। दुनिया का सबसे बड़ा जहाज क्रूज शिप, इसने अपनी जो जर्नी है स्टार्ट करी बार्सिलोना से। क्या नाम है इसका? इसका नाम है सिम्फनी ऑफ द सीज, और इसमें 6680 पैसेंजर आ सकते हैं। फ्रैंक वॉल्टर स्टाइनमियर भारत आए, ये कौन से देश के राष्ट्रपति हैं? ये जर्मनी के राष्ट्रपति हैं। जर्मनी की राजधानी है बर्लिन और जर्मनी की चांसलर हैं Angela Merkel. Angela Merkel. Economic affair secretary Subhash Chandra Garg ने कहा है भारत 5 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बन जाएगा। 5 ट्रिलियन मतलब 5000 बिलियन डॉलर। अभी हम हैं 2.5 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी, मतलब हमारी इकोनॉमी का साइज डबल हो जाएगा, हमारी अर्थव्यवस्था डबल हो जाएगी। तो कब तक होएगी? ये होगी 2025 तक, 2025। इनमें से भारत का पहला जिला डिस्ट्रिक्ट कौन सा है जहां पे जितने भी प्राइमरी हेल्थ सेंटर हैं सब सौर ऊर्जा से चले? यहां पे जितने भी प्राइमरी हेल्थ सेंटर हैं सब सौर ऊर्जा से चले, ये है सूरत। इसको डायमंड सिटी भी बोलते हैं भारत का, गुजरात में है डायमंड सिटी। यहाँ पे डायमंड की पॉलिशिंग होती है। और प्राइमरी हेल्थ सेंटर जो होता है 20,000 से 30,000 तक की जनसंख्या पे एक होता है। 30,000 मैदान वाले एरिया में और 20,000 पहाड़ों वाले एरिया में। कौन सा एयरपोर्ट है जिसे सबसे ज्यादा इंप्रूव्ड एयरपोर्ट, यानी पहले से इंप्रूव हुआ है ये, एपीएसी रीजन में ये अवार्ड मिला? ये है सरदार वल्लभ भाई पटेल इंटरनेशनल एयरपोर्ट, और ये अहमदाबाद के एयरपोर्ट को बोलते हैं।
अहमदाबाद एयरपोर्ट। एशिया का सबसे बड़ा टूलिप गार्डन ये दर्शकों के लिए खुला, कहां पे है ये? ये है श्रीनगर में, श्रीनगर में, और इसको बोलते हैं Indira Gandhi memorial tulip garden. इसका पुराना नाम है सिराज बाग, सिराज बाग। जम्मू कश्मीर का जो स्टेट एनिमल है वो है हंगुल। यहां का एक डांस है जिसे बोलते हैं राउफ। कितना लोन एशियन डेवलपमेंट बैंक दे रहा है हिमाचल प्रदेश को युवाओं के कौशल विकास और उनको एम्प्लॉय, एम्प्लॉय करने के लिए, मतलब एम्प्लॉयबल बनाने के लिए, उनको रोजगार देने के लिए? ये लोन मिलेगा 80 मिलियन डॉलर का, 80 मिलियन डॉलर। अब ये पांच लोन हैं, छह लोन जो बहुत इंपॉर्टेंट है। वर्ल्ड बैंक ने महाराष्ट्र को लोन दिया है 420 मिलियन डॉलर मराठवाड़ा और विदर्भ में जो छोटे किसान हैं, स्मॉल और मार्जिनल फार्मर, उनके विकास के लिए। वर्ल्ड बैंक ने बांग्लादेश को दिया है 55 मिलियन डॉलर का लोन जैविक ऊर्जा पे खर्च करने के लिए, क्लीन रिन्यूएबल एनर्जी पे। वर्ल्ड बैंक ने मेघालय को दिया है 48 मिलियन डॉलर का लोन वहां पे लैंडस्केप मैनेजमेंट के लिए। एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक ने मध्य प्रदेश को 140 मिलियन डॉलर का लोन दिया है रूरल कनेक्टिविटी यानी सड़कें बनाने के लिए। 10,000 से ज्यादा किलोमीटर की सड़कें बनेगी मध्य प्रदेश में। वर्ल्ड बैंक ने मध्य प्रदेश को 210 मिलियन डॉलर का लोन दिया है रूरल कनेक्टिविटी के लिए। और एशियन डेवलपमेंट बैंक ने उत्तराखंड को 1700 करोड़ रुपए का लोन दिया है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट और सीवेज ट्रीटमेंट के लिए। This is very important. Asian development bank का हेडक्वार्टर मनीला में है, वर्ल्ड बैंक का वॉशिंगटन डीसी में है और एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक का बीजिंग में है। इसके अलावा न्यू डेवलपमेंट बैंक का शंघाई में है। कौन सी कंपनी है जो वाराणसी शहर को वायरलेस बना रही है? अब यहां तारों का इस्तेमाल नहीं होगा। ये कौन सी कंपनी है? ये बहुत बड़े लेवल का प्रोजेक्ट है। ये बीड़ा उठाया है पावर ग्रिड ने। Power grid. India brand equity foundation report के हिसाब से भारत दुनिया में कौन से नंबर पे सबसे बड़ा विद्युत निर्माता बन गया है, लार्जेस्ट इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूसर? हम हैं तीसरे नंबर पे। पहले नंबर पे है चाइना, दूसरे नंबर पे है अमेरिका और तीसरे नंबर पे अब आ गया है भारत। एक मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक्स पार्क अभी अभी बल्ली स्टेशन पे बना है। ये बल्ली स्टेशन कहां पे है? बल्ली स्टेशन है मडगांव के पास, और ये बात हो रही है गोवा की। इसके अलावा एक बात और बता दूं, यहाँ पे भोपाल रेलवे स्टेशन भारत का पहला रेलवे स्टेशन है मध्य प्रदेश में, जहां पे एक सैनिटरी पैड वेंडिंग मशीन लगाई गई थी, जहां पे सैनिटरी पैड वेंडिंग मशीन लगाई गई थी। कौन सा कंट्री है जहां पे दुनिया का सबसे लंबा सी ब्रिज बना है? यह बना है चाइना में। यह चाइना को किससे जोड़ेगा? एक तो जोड़ेगा मकाऊ से और एक जोड़ेगा हांगकांग से। नासा का हबल स्पेस टेलीस्कोप, इसने एक ऐसा सितारा खोज लिया है, ऐसा तारा, स्टार, जो धरती के सबसे दूर है। क्या नाम है इसका? इसका नाम है आइकेरस।
आइकेरस। और 900 करोड़ लाइट ईयर्स लगते हैं इसकी रोशनी को धरती पे पहुंचने में, 900 करोड़ लाइट ईयर्स। केंद्र सरकार ने protection of human rights amendment bill 2018 pass कर दिया है। आप बताइए नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन का चेयरमैन कौन है? इनका नाम है justice H L Dattu. Justice H L Dattu. Bharat और बांग्लादेश के बीच में पहली मालगाड़ी चलाई गई। ये कहां से चली? ये कोलकाता से चली और ये ढाका तक जाएगी। और ये तो हो गई मालगाड़ी की बात। पैसेंजर ट्रेन की बात करें तो भारत और बांग्लादेश के बीच में दो ट्रेन चलती हैं, एक तो है मैत्री एक्सप्रेस और एक है Bandhan express. ESPN multi sports awards हुए, उनमें sportsman of the year female का अवार्ड किसे मिला? मेल और फीमेल अलग अलग अवार्ड थे। तो जो sportsman of the year female है वो है पीवी सिंधु, और sportsman of the year male है किदम्बी श्रीकांत। किदम्बी श्रीकांत वर्ल्ड नंबर वन बन गए हैं बैडमिंटन में। और पीवी सिंधु जो है ओलंपिक्स में इन्होंने सिल्वर मेडल जीता था। ये स्पेन की कैरोलिना मारिन से हार गई थी। और जो किदम्बी श्रीकांत है इनसे पहले वर्ल्ड नंबर वन प्लेयर थे डेनमार्क के विक्टर एक्सलसन, विक्टर एक्सलसन। और जिसे बोलते हैं बेस्ट कोच, उसका अवार्ड मिला पुलेला गोपीचंद को। और टीम ऑफ द ईयर का अवार्ड मिला भारतीय महिला हॉकी टीम को। बात करते हैं जो मॉनेटरी पॉलिसी होती है तो उसमें रिवर्स रेपो रेट कितना है? रिवर्स रेपो रेट है 5.75% और रेपो रेट है 6% और मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी और बैंक रेट दोनों है 6.25%। ये यहां पे लिखे हैं सारे। रेपो रेट 6%, reverse repo rate 5.75, bank rate 6.25, margin standing facility 6.25, cash reserve ratio 4% और स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो है 19.5%। इनमें से एक क्वेश्चन पक्का आता है। अटल पेंशन योजना में 31 मार्च 2018 तक कितने लोगों, लोग इसको अवेल कर चुके थे? इस योजना का ग्राहक आधार क्या था? सत्तानवे लाख, सत्तानवे लाख। टारगेट था 1 करोड़ का, तो बस पूरे ही होने वाले हैं, 3 लाख और बचे हैं। ये आंकड़ा दिया pension fund regulatory development authority of India PFRDA ने। अटल पेंशन योजना 18 से 40 साल तक के लोगों के लिए है और जब 60 साल का व्यक्ति हो जाएगा तो उसे पेंशन मिलेगी 1000 से लेकर 5000 रुपए तक, जितना भी उसने प्लान लिया है जो भी उस हिसाब से। कॉमनवेल्थ गेम्स 2018 जो हुए थे गोल्ड कोस्ट क्वींसलैंड ऑस्ट्रेलिया में, इनका मैस्कॉट शुभंकर क्या था? इनका शुभंकर था ब्लू कोआला बियर बोरोबी। ये एक नीला कोआला बियर है, भालू है, बोरोबी बोलते हैं इसे। और इसमें पूछें कि भारत का ध्वजवाहक कौन था? जब ये खेल स्टार्ट हुए तो पीवी सिंधु ने भारत का झंडा लेके चली और जब गेम खत्म हुए तो मैरी कॉम। तो क्लोजिंग सेरेमनी में मैरी कॉम, ओपनिंग सेरेमनी में पीवी सिंधु।
केंद्र सरकार ने कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया का साइज कम कर दिया है, सात मेंबर से अब कितना कर दिया है? पहले था वन प्लस सिक्स, एक चेयरमैन और छह मेंबर, अब कर दिया है वन प्लस थ्री, तो सात से कर दिया है चार। Four, competition commission of India के चेयरमैन है डी के सिकरी, डी के सिकरी। चाइना का कौन सा एक्सपेरिमेंटल स्पेस लैब है जो खत्म हो गया, प्रशांत महासागर में टकरा गया? इसका नाम था तियानजोंग प्रथम, तियानजोंग प्रथम। सबसे कम उम्र के भारतीय भारोत्तोलन में पदक जीतने वाले खिलाड़ी कौन बने? इनका नाम है दीपक लेदर, और दीपक लेदर जो है ये हरियाणा के, सिर्फ 18 साल के हैं ये। और पूछे कि सबसे कम उम्र का मेडल किसने जीता, ये तो वेट लिफ्टिंग की बात हो रही है ओवरऑल, तो आंसर है उसका अनीश भानवाला। ये जो है ये सिर्फ 15 साल के शूटिंग में। तो ये खिलाड़ी हैं जो यहाँ लिखे हैं, इनके नाम रिकॉर्ड है। ये कॉमनवेल्थ गेम्स का मेरे को लगता है मैंने अलग वीडियो बनाया था, आप उसको देख सकते हैं, सब कुछ उसमें डिटेल में एक्सप्लेन करा है। यहाँ पे करूंगा तो इसमें आधा घंटा लग जाएगा। तो मेन मेन आप याद रखिए, सारे इंपॉर्टेंट खिलाड़ियों के नाम याद रखिए। नीरज चोपड़ा है, तेजस्विनी सावंत, एक मनिका बत्रा है टेबल टेनिस में, ये सब जरूर पूछेंगे। विकास कृष्णन, सतीश शिवालिंगम है, जीतू राय, हीना सिद्धू, ये सब इनके नाम आपको याद रखने हैं, बहुत सारे खिलाड़ी हैं। चलिए बात करते हैं सुब्रता भट्टाचार्य की। ये भारत के राजदूत बने हैं कौन से देश में? ये बने हैं सर्बिया में। सर्बिया की राजधानी है बेलग्रेड, और सर्बिया के एक इंपॉर्टेंट टेनिस खिलाड़ी हैं नोवाक जोकोविच। अभी फ्रेंच ओपन स्टार्ट होने वाला है, फ्रेंच ओपन के बाद दो महीने बाद होगा विंबलडन, तो दोनों को आप देख सकते हैं। खैर उसमें फ्रेंच ओपन में हर बार रफाल नडाल ही जीतते हैं वैसे। और ये है हमारे चार राजदूत जो आपको याद रखने हैं। श्री प्रिया रंगनाथन बनी है साउथ कोरिया की राजदूत। ये साउथ कोरिया मतलब यहाँ पे नॉर्थ कोरिया नहीं है, साउथ कोरिया है। नॉर्थ कोरिया को ऐसे लिखते हैं डीपीआर के। संजय भट्टाचार्य बने हैं टर्की के, रवि थापर बने हैं निकारागुआ के, और राहुल कुलश्रेष्ठ बने हैं इजिप्ट के। भारत ने एक मिलिट्री एक्सरसाइज करी है अभी अभी, जिसका नाम है सहयोग हलियो हयो बलियोग। सहयोग हयो बलियोग भारत ने चेन्नई में करी, कौन से देश के साथ? भारत ने करी साउथ कोरिया के साथ, और इसमें हिस्सा लिया दोनों देशों के तटरक्षक यानी कोस्ट गार्ड ने। भारतीय कोस्ट गार्ड के चीफ कौन है? राजेंद्र सिंह। और ये इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है जो अप्रैल में हुई। सहयोग हयो बलियोग भारत और कोरिया के बीच। गगन शक्ति इंडियन एयरफोर्स की थी, सबसे बड़ी एक्सरसाइज थी इंडियन एयरफोर्स की आज तक के इतिहास में। डेजर्ट टाइगर पंचम मलेशिया और यूएई के बीच में थी। सागर कवच भारतीय नेवी ने करी थी, सागर कवच। हरिमो शक्ति भारत और मलेशिया ने, और पीस मिशन एससीओ कंट्रीज यानी शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन। आपको हैरानी होगी भारत और पाकिस्तान भी रशिया के कहने पे साथ में एक्सरसाइज कर रहे हैं।
यूनियन कैबिनेट ने कौन सी सरकारी कंपनी को बंद कर दिया है? ये सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज यानी सीपीएसई सरकारी कंपनी बंद हो गई है। ये रेलवे मंत्रालय के अधीन काम करती थी। इस कंपनी का नाम है Burn Standard company. Burn Standard company. कौन सा इंस्टीट्यूट है जो भारत में नंबर वन है, सबसे बेस्ट है? यूनिवर्सिटी की बात हो रही है। यूनिवर्सिटी सबसे बेस्ट है Indian Institute of Science Bengaluru. अगर पूछे भारत का बेस्ट कॉलेज कौन सा है तो आंसर है मिरांडा हाउस दिल्ली। ये लेटेस्ट ranking आई है national institutional ranking framework NIRF की ranking. मिरांडा हाउस भारत का बेस्ट कॉलेज है, आईआईएससी बैंगलोर भारत का बेस्ट यूनिवर्सिटी है, भारत का बेस्ट मेडिकल कॉलेज है एम्स नई दिल्ली, भारत का बेस्ट इंजीनियरिंग कॉलेज है आईआईटी मद्रास, भारत का बेस्ट मैनेजमेंट कॉलेज है आईआईएम अहमदाबाद, और बेस्ट जो फार्मेसी कॉलेज है वो है फार्मेसी कॉलेज जो मोहाली में है, जिसको बोलते हैं national institute of pharmaceutical education and research Mohali. कौन से राज्य की सरकार ने रूपाश्री स्कीम शुरू करी है महिलाओं की शादी के लिए आर्थिक सहायता देने के लिए? यह स्टार्ट करी है पश्चिम बंगाल की सरकार ने। रूपाश्री और कन्याश्री दोनों ही स्कीम जो है वो वेस्ट बंगाल की हैं, और कन्याश्री स्कीम को मिला था United Nations Public Service Award. और एक मिलती जुलती स्कीम है माझी कन्या भाग्यश्री, तो भाग्यश्री ये जो स्कीम है ये है महाराष्ट्र की, कंफ्यूज नहीं होना है। रूपाश्री कन्याश्री बंगाल और भाग्यश्री महाराष्ट्र। वैज्ञानिकों ने घास जैसा दिखने वाला पौधा जिसका नाम है फिम्ब्री स्टाइलिस अगस्त्य मलायंसिस खोजा है। कहां पे खोजा है? ये खोजा है पोनमुडी की पहाड़ियों में, पोनमुडी की पहाड़ियों में। और अगस्त्यमाला बायोस्फीयर रिजर्व भी है यहाँ पे, अगस्त्यमाला बायोस्फीयर रिजर्व। एक हिल्स और याद रखिए वो है बोदी वेस्ट हिल्स, क्योंकि बोदी वेस्ट हिल्स जो है यहाँ पे लगा है इंडियन न्यूट्रिनो ऑब्जर्वेटरी प्रोजेक्ट, और ये तमिलनाडु के थेनी डिस्ट्रिक्ट में लगा है। कितने पद्म भूषण अवार्ड राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने दिए? पद्म भूषण ये दिए नौ, नौ पद्म भूषण दिए और तीन दिए पद्म विभूषण। तो पद्म विभूषण किसे मिला है? कौन है ये तीन लोग? एक तो है गुलाम मुस्तफा खान, एक है इलैया राजा और एक है परमेश्वरन परमेश्वरन। ये तीन है। उत्कल दिवस यानी जिस दिन उड़ीसा बना था ये कब मनाया जाता है? उड़ीसा बना था एक अप्रैल 1936 को, तो एक अप्रैल को होता है उत्कल दिवस। बैडमिंटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया ने अगले चार साल के लिए किसे अपना प्रेसिडेंट बनाया है? इनका नाम है हेमंता बिस्वा शर्मा। तो मैंने क्वेश्चन पूछा था आपसे, असम के हैं ये। कितने कास्ट और कम्युनिटी ऐसे हैं, कितनी जातियां हैं, कितने कास्ट हैं जिन्हें ओबीसी में डाला गया है पिछले तीन सालों में? इनका नंबर है 120। और कर्नाटक में एक तो है तालावार और एक है पारीवार, ये दो ऐसे ट्राइबल हैं जिन्हें एसटी का दर्जा दे दिया गया है।
कौन सी कंट्री है जो अक्कुयू नाम की जगह पे सबसे पहला न्यूक्लियर पावर प्लांट बना रही है? ये बना रही है टर्की, रशिया की मदद से बना रही है। टर्की के राष्ट्रपति ये हैं रसीप एर्डोगान, राजधानी है अंकारा, और ये है व्लादिमीर पुतिन, रशिया के राष्ट्रपति। कौन से राज्य की सरकार ने मदर्स एब्सोल्यूट अफेक्शन माँ प्रोग्राम स्टार्ट करा है? ये स्टार्ट करा है हिमाचल प्रदेश ने, हिमाचल प्रदेश। अभी अभी एक इंटरप्रिटेशन सेंटर और मॉडर्न टूरिस्ट फैसिलिटी लगाई गई, इसका उद्घाटन करा हमारे तेल और गैस के मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने। कहां पे? ये इन्होंने करा कोणार्क सूर्य मंदिर जो ओडिशा में है, कोणार्क सूर्य मंदिर। सारे इंपॉर्टेंट मंदिर आपको याद रखने हैं, जैसे कामाख्या मंदिर असम में है, गुवाहाटी में है कामाख्या मंदिर। उसी तरह से एक आता है बृहदेश्वर टेम्पल। बृहदेश्वर टेम्पल कहाँ है? ये है तमिलनाडु में। इसी तरह से पद्मनाभा स्वामी टेम्पल कहाँ है? केरल में। शबरीमाला मंदिर कहाँ है? केरल में। थंजावुर जो बृहदेश्वर टेम्पल है थंजावुर में है। मदुरई टेम्पल अगेन तमिलनाडु में है। श्री रंगनाथ स्वामी टेम्पल बहुत पूछते हैं, तमिलनाडु में है। सोमनाथ का मंदिर गुजरात में है, इत्यादि। इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ने अनाउंस करा है कि कौन सी सैटेलाइट थी जिससे उन्होंने संपर्क खो दिया है। यह सैटेलाइट थी G sat six A, G sat six A. Trishul Olympics कहाँ हुए? ये दिव्यांग बच्चों के लिए हुए अभी अभी। Trishul special Olympics and Paralympic game ये कंडक्ट किए गए अभी अभी नई दिल्ली में। कितने भारतीय हैं जो दुनिया के सबसे अमीर आदमियों में आते हैं? 500 सबसे अमीर आदमियों में ये है 24 भारतीय, 24, 500 में। अगर पूछे शुरू के 100 में कितने हैं तो आंसर है 5। 500 में कितने हैं? आंसर है 24। क्वेश्चन देख के करना। दुनिया का सबसे अमीर आदमी है जेफ बेजोस, अमेजॉन कंपनी का मालिक है। और दूसरे नंबर पे है बिल गेट्स जो माइक्रोसॉफ्ट कंपनी का मालिक है। इसके अलावा भारत का सबसे अमीर आदमी कौन है? तो मुकेश अंबानी। ओवरऑल दुनिया में नौ उन्नीसवें नंबर पे आता है, वन नाइन, उन्नीसवें नंबर पे, और एशिया में तीसरे नंबर पे। अगर पूछें एशिया का सबसे अमीर आदमी कौन है तो आंसर है जैक मा, अलीबाबा कंपनी का मालिक है। इनमें से एडॉप्ट अ हेरिटेज प्रोजेक्ट में तीन कैटेगरी हैं। आपने सुना होगा लाल किला गोद ले लिया डालमिया कंपनी ने, तो इसी तरह से एडॉप्ट अ हेरिटेज में तीन कैटेगरी हैं, इनमें से कौन सी नहीं है? तिरानवे ऐसी इमारतें हैं जिनको गोद ले लिया गया है, ग्रीन, व्हाइट, ऑरेंज या ब्लू, तो आंसर है व्हाइट। व्हाइट कोई कैटेगरी नहीं है। ग्रीन, ब्लू और ऑरेंज है तीन कैटेगरी। पांच साल के लिए गोद लिया जाएगा किसी भी इमारत को। और वर्ल्ड टूरिज्म डे सितंबर में होता है, उस दिन राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने इसका उद्घाटन किया था इस स्कीम का। तो अभी तक कई मॉन्यूमेंट जोड़े जा रहे हैं, अब तक अट्ठानवे हो गए हैं।
ये कुछ फेमस मॉन्यूमेंट है और कंपनियां हैं जिनके नाम है। अब लाल किला बहुत न्यूज में था, डालमिया ग्रुप ने लिया है तो उसका नाम याद रख लो, बाकी सारे याद रखने की आवश्यकता नहीं है, इतना डिटेल में नहीं पूछेंगे। हाँ, लेकिन ये पता होना चाहिए कि कौन सा कहाँ है। जैसे गोलकोंडा फोर्ट कहाँ है, आंसर है हैदराबाद। महाबोधि मंदिर कहाँ है, आंसर है बोध गया। तो उस सेंस में आप ये Static gk के केस में कर सकते हो, कंपनियों के नाम याद रखने की आवश्यकता नहीं है। एक सात मेंबर की कमेटी बनी जिसका काम यह था कि जो बोर्ड exam हुए उनको ढंग से आयोजित करो। इस कमेटी के अध्यक्ष कौन थे? इस कमेटी के अध्यक्ष थे मिस्टर वी एस ओबरॉय। कौन सी ऐप है जिसे हमारे जो कोयला मंत्री हैं पीयूष गोयल, उन्होंने कोयले की जो गुणवत्ता है उसकी जांच करने के लिए लॉन्च करा है? इस ऐप का नाम है उत्तम। यहीं पे कहानी खत्म नहीं होती, हमारी जो मौजूदा सरकार है उसकी आदत है कि फुल फॉर्म जरूर होती है। तो उत्तम की फुल फॉर्म है अनलॉकिंग ट्रांसपेरेंसी यानी पारदर्शिता, unlocking transparency by third party assessment of mined coal, third party assessment of mined coal. अब इस ये याद रखना आपका काम है। इनमें से पब्लिक वाईफाई कौन दे रहा है जिसमें 90% तक आपका इंटरनेट का खर्चा कम हो जाएगा? ये डिसाइड करा है telecom regulatory authority of India ने। इसके चेयरमैन है आर एस शर्मा। और यहीं पे यह बता दूं, भारत में जो संचार मंत्रालय है, minister of communication Manoj Sinha, उन्होंने भी प्रोजेक्ट शुरू करा है जिसको बोलते हैं भारत नेट। भारत नेट में 2.5 लाख ग्राम पंचायत को ब्रॉडबैंड कनेक्शन दिया जाएगा। कौन सा कंट्री है जिसने महिलाओं के लिए राष्ट्रीय सेवा शुरू करी है, नेशनल सर्विस? इस कंट्री में ऑलरेडी जो मैन है उन्हें मिलिट्री सर्विस करनी पड़ती है और ये ऑप्शन अब दे दिया है महिलाओं को भी। यह है कतर। कतर की राजधानी है दोहा। कतर में 2022 का फीफा फुटबॉल वर्ल्ड कप खेला जाएगा। इनमें से कौन सा हार्मोन है जिसका आयात बैन कर दिया है क्योंकि इसका मिसयूज होता था जानवरों पे? यह है ऑक्सीटोसिन। इसे लव हार्मोन भी बोलते हैं। जानवरों में ज्यादा दूध के लिए और दूसरे कामों के लिए, फल सब्जियों का साइज बढ़ाने के लिए इसका मिसयूज होता था ऑक्सीटोसिन का। इनमें से नेशनल डेटा और एनालिटिक्स प्लेटफॉर्म को कौन डेवलप कर रहा है? एनएडीपीए को। इसको डेवलप कर रहा है नीति आयोग। हमारे आयकर विभाग ने एक कमेटी बनाई यह चेक करने के लिए कि जो अमीर आदमी है, जिन्हें बोलते हैं high net worth individual HNI, वो माइक जो विदेश जा रहे हैं उन पे नजर रखने के लिए, उनके टैक्स वगैरह को देखने के लिए। इस कमेटी के अध्यक्ष कौन बने? इस कमेटी के अध्यक्ष बने प्रज्ञा सहाय सक्सेना। प्रज्ञा सहाय सक्सेना। और हमारा जो आयकर विभाग है, central board of direct taxes, इसके चेयरमैन हैं सुशील चंदर। कौन से केंद्रीय मंत्री हैं हमारे जिन्होंने एक मोबाइल ऐप लॉन्च करा है खादी स्टोर को लोकेट करने के लिए? भारत में 8000 खादी स्टोर हैं, 4000 ऑलरेडी इस ऐप पे आ गए हैं। आपके निकटतम जो भी खादी स्टोर है आप उसका पता लगा सकते हैं। ये लॉन्च करा गिरिराज सिंह ने, जो यहाँ पे ये हैं। ये हमारे एमएसएमई मंत्री हैं, micro small and medium enterprise मंत्री। कौन सी स्पेस एजेंसी है जिसने एक साउंडिंग रॉकेट छोड़ा है जिसका नाम है आर एच थ्री हंड्रेड? ये पर्यावरण को स्टडी करेगी, वातावरण को स्टडी करेगी। ये करा लॉन्च इसरो ने।
इसरो ने। विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर जो तिरुवनंतपुरम में है वहां से किया। और तिरुवनंतपुरम में एक बहुत फेमस मंदिर, मंदिर है पद्मनाभा स्वामी टेम्पल, पद्मनाभा स्वामी टेम्पल। और केरल में की बात हो रही है, केरल की राजधानी है क्योंकि केरल में दो इंपॉर्टेंट डैम हैं, बांध हैं। एक का नाम है चेरुथोनी, चेरुथोनी और दूसरा है बानसुर। कौन से राज्य की सरकार ने गंगा हरितिमा योजना शुरू करी है 27 जिलों में? यह स्टार्ट करी उत्तर प्रदेश की सरकार ने। गंगा नदी से लगते हैं उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, झारखंड, बिहार, वेस्ट बंगाल, ये सब लगते हैं। और उत्तर प्रदेश में नरोड़ा एटॉमिक पावर प्लांट है और दुधवा नेशनल पार्क है। एक पीलीभीत टाइगर रिजर्व भी है। कौन सा शहर है जहां पे गोवर्धन योजना जहां से शुरू करी है? यह है करनाल। करनाल में राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान यानी CDRI, central dairy research institute भी है। करनाल से कल्पना चावला भी थी जो मशहूर नासा की साइंटिस्ट थी। करनाल से शुरू करी है गोवर्धन की फुल फॉर्म। अब यहाँ पे गोबर की फुल फॉर्म क्या है? गोबर की फुल फॉर्म है galvanising organic bio agro resources. तो इससे जो गैस मिलती है वो है बायोगैस। बायोगैस होती है मीथेन यानी सी एच फोर। कौन सा राज्य है जिसने स्टेट ऑफ द ईयर का अवार्ड जीता बिजनेस लीडर कैटेगरी में? बिजनेस के लिए काफी अच्छा है ये अवार्ड। इन्हें दिया रविशंकर प्रसाद ने, जो हमारे मंत्री हैं कानून के लिए, इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए और सूचना प्रौद्योगिकी यानी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए। ये अवार्ड मिला है छत्तीसगढ़ को। छत्तीसगढ़ जहां पे कांगर घाटी नेशनल पार्क है, गुरु घासीदास नेशनल पार्क है और यहाँ के मुख्यमंत्री हैं doctor Raman Singh. Reserve Bank of India ने अनाउंस करा है अब वो gross value added growth GVA का इस्तेमाल नहीं करेगा, अब वो किसका इस्तेमाल करेगा? इकोनॉमिक एक्टिविटी को मेजर करने के लिए। ये इस्तेमाल करेगा अब जीडीपी का, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट का। सूचना प्रसारण मंत्रालय ने एक कमेटी बनाई है जो हमारे न्यूज चैनल्स को रेगुलेट करेगी, उस पर किस तरह का कंटेंट दिखाया जा रहा है, क्या है, फेक न्यूज तो नहीं है ये सब। इस कमेटी की अध्यक्षता कौन करेगा? इस कमेटी की अध्यक्षता करेंगे नरेंद्र कुमार सिन्हा। और ये कौन है? ये सूचना प्रसारण मंत्रालय में सेक्रेटरी हैं। F L O gender parity index award ये फिक्कीज लेडीज ऑर्गेनाइजेशन ने दिया अभी अभी, ये किसे मिला? ये अवार्ड मिला सुनील बिजलानी को, सुनील बिजलानी। और फिक्की के प्रेसिडेंट हैं रशेष शाह, रशेष शाह। कौन से भारतीय खिलाड़ी हैं जो डेविस कप के इतिहास में सबसे ज्यादा डबल्स मैच जीतने वाले खिलाड़ी बने? ये इनकी तिरतालीसवीं विन थी। इनका नाम है लिएंडर पेस, इनकी पार्टनरशिप है रोहन बोपन्ना के साथ। और डेविस कप स्टार्ट हुआ था 1900 में, टेनिस का सबसे पुराना टूर्नामेंट है। कौन सी एयरलाइन है जिसने डिसाइड करा है वो पठानकोट तक एयरलाइन चलाएगी उड़े देश का आम नागरिक स्कीम के तहत? ये एयरलाइन है अलियांस एयर। और पठानकोट 21वां एयरपोर्ट है उड़ान स्कीम के तहत।
आठवें थिएटर ओलंपिक ये लाल किले से स्टार्ट हुए थे, गेटवे ऑफ इंडिया पे खत्म हुए। तो ये थीम क्या था इनका? इनका थीम था फ्लैग ऑफ फ्रेंडशिप। किंगफिशर पक्षी होता है, इसकी चार नई प्रजातियां जो है अभी अभी मिली हैं, कौन से वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में मिली हैं? आंध्र प्रदेश में। इसका नाम है कृष्णा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। और आंध्र प्रदेश में एक नागार्जुन सागर श्री सैलाम टाइगर रिजर्व भी है, very important, Nagarjuna Sagar Srisailam tiger reserve, और एक नागार्जुन सागर डैम भी है। यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद ने दो विलुप्त प्राय भाषाएं उनका खोज कर ली, वाल्मीकि और मल्हार। कहां बोली जाती हैं ये? वाल्मीकि बोली जाती है कोरापुट में, उड़ीसा में, नक्सलवादी एरिया है कोरापुट, और मल्हार बोली जाती है भुवनेश्वर से डेढ़ सौ किलोमीटर दूर। सो आंसर है उड़ीसा। कौन से राज्य के मुख्यमंत्री ने एक मोबाइल ऐप लॉन्च करा है जिसका नाम है उजवन? उजवन का मतलब होता है तमिल में फार्मर, तो आंसर है तमिलनाडु। ये है मुख्यमंत्री एडापडी के पलनीस्वामी, ये है उप मुख्यमंत्री पनीर सेल्वम। बात हो रही है तमिलनाडु की। तमिलनाडु में दो डैम है जो बहुत पूछे जाते हैं, एक तो है भवानी सागर, भवानी सागर भवानी नदी के ऊपर है, और दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट जो है मैतूर डैम। पहली बार कौन से राज्य की सरकार ने कम्युनिटी रेडियो स्टार्ट करा है किसानों के साथ बातचीत करने के लिए? यह स्टार्ट करा है अभी अभी केरल की सरकार ने, केरल की सरकार ने। मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर ने सबसे पहला वन धन विकास केंद्र कहां खोला? वन धन विकास केंद्र यह खोला गया बीजापुर डिस्ट्रिक्ट, और बीजापुर डिस्ट्रिक्ट है छत्तीसगढ़ में। भारत कौन से देश को पीछे छोड़ के दुनिया का सबसे बड़ा, सेकंड सबसे बड़ा स्टील निर्माता बन गया? तो आंसर है Japan. Number one China, number two India. कौन सी भारतीय मूल की वैज्ञानिक हैं जिन्होंने दुनिया की पहली माइक्रो फैक्ट्री लगाई है जिससे जो इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट है उसको वैल्यूएबल आइटम्स में कन्वर्ट किया जा सके? यह लगाई है वीना सहजवाला ने। कौन सा रेलवे स्टेशन है जो बहुत गंदा था पर इसको पूरी तरह से पेंटिंग बना के तब्दील कर दिया गया, इसकी सफाई कर दी गई है अभी अभी मिथिला आर्टिस्ट द्वारा? यह है मधुबनी का स्टेशन बिहार में, बिहार में मधुबनी स्टेशन। पहली बार कौन से राज्य की सरकार ने ब्रेन डेथ केसेस को कंफर्म करने के लिए प्रोटोकॉल बनाए हैं, उनकी पुष्टि के लिए, जो मस्तिष्क की मौत यानी ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन के लिए किया है, और यह किया है केरल की सरकार ने। हमारे स्वास्थ्य मंत्रालय ने कितनी स्टेरॉयड बेस्ड क्रीम उनको बैन कर दिया है, उनको शेड्यूल एच में डाल दिया है। शेड्यूल एच मतलब वो दवाई जो डॉक्टर की परमिशन के बिना, डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के बिना आप नहीं ले सकते। ऐसी चौदह क्रीम बैन कर दी गई हैं जिनमें स्टेरॉयड होता था। नीति फोरम जो उत्तर पूर्वी राज्यों के विकास के लिए बना है, उसकी पहली मीटिंग कहां पे हुई? इसके चेयरमैन थे राजीव कुमार। यह मीटिंग हुई अभी अभी अगरतला में, त्रिपुरा की राजधानी अगरतला में। और हमारे उत्तर पूर्वी राज्यों के विकास के लिए जो मंत्रालय है उसके मंत्री हैं डॉक्टर जितेंद्र सिंह।
राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को इस देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान मिला है, जो इस देश में ना रहने वाले लोगों को दिया जाता है, वो वाला सर्वोच्च नागरिक सम्मान। इसका नाम है कॉन्डे कोरासियोन। ये कौन से देश का मिला है? ये मिला है इक्वेटोरियल गिनी का। अभी अभी कई सारे कंट्री गए थे ये, इक्वेटोरियल गिनी गए थे, जैम्बिया गए थे, स्वाजीलैंड गए थे, तो इक्वेटोरियल गिनी ने दिया है और इक्वेटोरियल गिनी की राजधानी है मलाबो। कौन से राज्य की सरकार ने डिसाइड करा है कि इस राज्य के 10 सरकारी अस्पतालों में कैंसर के जो पेशेंट हैं उनको फ्री कीमोथेरेपी दी जाएगी? फ्री कीमोथेरेपी ये अनाउंस करा है महाराष्ट्र की सरकार ने। इन्होंने घोड़ाजारी एक नई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी अभी भी बनाई है। महाराष्ट्र का डांस है एक लावणी। यहाँ पे दो न्यूक्लियर पावर प्लांट हैं, एक है जैतापुर और एक है तारापुर। जैतापुर और तारापुर, और एक डैम भी है यहाँ पे, कोयना डैम। इनमें से महाराष्ट्र की सरकार के साथ कौन सी कंपनी मिलके महाराष्ट्र का पहला पोल्ट्री कंपनी शुरू करेगी जो ट्राइबल वुमेन जिसको चलाएंगी? ये ट्राइबल वुमेन के विकास के लिए किया गया है। ये कंपनी है टाटा ट्रस्ट। कौन से राज्य की सरकार ने अनाउंस करा है कि वो खुद की एक टैक्सी सर्विस स्टार्ट करेगी, जैसे ओला और उबर होते हैं, तो ये सरकारी ऐप होगी। ये अनाउंस करा है गोवा की सरकार ने। गोवा की जो गवर्नर है वो है मृदुला सिन्हा। असम स्प्रिंग फेस्टिवल कौन से नेशनल पार्क में मनाया गया? ये नेशनल पार्क है मनास नेशनल पार्क और ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। असम का एक फेमस डांस भी है बीहू, और यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हैं जैसे गरम पानी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, बार नदी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी इत्यादि। जम्मू कश्मीर का पहला टूलिप गार्डन अभी अभी कहां पे बना? जम्मू रीजन का, जम्मू कश्मीर नहीं जम्मू का। श्रीनगर में तो है बहुत बड़ा, एशिया का सबसे बड़ा, लेकिन जम्मू का कहां बना है? यह बना है रामबान डिस्ट्रिक्ट में। रामबान डिस्ट्रिक्ट में कहां? तो आंसर है सनासर में, सनासर। फूड प्रोसेसिंग मंत्री हरसिमरत कौर बादल ने उत्तराखंड का दूसरा फूड पार्क बनाया, अभी अभी उसका उद्घाटन करा। पहला वाला कहां पे है? पहला वाला है हरिद्वार में, दूसरा वाला कहां है? Udham Singh Nagar, Udham Singh Nagar. Central industrial security force यानी सीआईएसएफ के नए डायरेक्टर जनरल कौन बने हैं? इससे पहले थे ओपी सिंह, पर ओपी सिंह बन गए उत्तर प्रदेश के डीजीपी, तो ये पोजीशन वेकेंट हो गई थी, इसको भरा राजेश रंजन ने। कौन से राज्य की सरकार ने slum in situ rehabilitation policy start करी है, जो झुग्गी झोपड़ियों में रहने वाले लोग हैं उनके विकास के लिए, उनको घर देने के लिए? यह स्टार्ट कराया अभी अभी हरियाणा की सरकार ने। हरियाणा में कुरुक्षेत्र में एक चिलचिला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, एक कलेसर नेशनल पार्क है हरियाणा में, और एक सुल्तानपुर नेशनल पार्क है। दो नेशनल पार्क हैं, कलेसर और सुल्तानपुर। सरकार ने एक कमेटी बनाई है, एक टास्क फोर्स बनाई है, जो unmanned air aerial vehicle technology का इस्तेमाल कैसे किया जाए उसको देखेगी। इस कमेटी की अध्यक्षता कौन करेगा? इनका नाम है जयंत सिन्हा।
केंद्र सरकार ने जो लेफ्टिनेंट गवर्नर होते हैं, यानी जो हमारे केंद्र शासित प्रदेश हैं, यूनियन टेरिटरी, उनके जो गवर्नर होते हैं, जो उनके कॉन्स्टिट्यूशनल हेड होते हैं, उनकी सैलरी अस्सी हज़ार से बढ़ा के कितनी कर दी है? अब इनकी सैलरी है दो लाख पच्चीस हज़ार, दो लाख पच्चीस हज़ार। और इससे फायदा होगा जो हमारे लेफ्टिनेंट गवर्नर्स हैं, जैसे अंडमान निकोबार के हैं डी के मिश्रा, दिल्ली के हैं अनिल बैजल, इन सब की सैलरी बढ़ी है। प्रधानमंत्री मोदी ने स्वच्छ ग्रही का एक राष्ट्रीय सम्मेलन, उसका उद्घाटन करा। कहां पे हुआ था? स्वच्छाग्रही। ये चंपारण सत्याग्रह जो था उसके 100 साल पूरे होने की खुशी में किया था, मोतीहारी डिस्ट्रिक्ट बिहार में, मोतीहारी में। हरियाणा की सरकार ने मीजल और रुबेला से निपटने के लिए टीकाकरण का कैंपेन स्टार्ट करा है। इसके लिए ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया है? दो को बनाया है, एक तो मनु भाकर और एक है गौरी शेरॉन, दोनों शूटर हैं। कौन से राज्य की सरकार ने वाटर एटीएम पॉलिसी स्टार्ट करी है? यहाँ पे एटीएम लगाए जाएंगे जिनसे सस्ते दाम में पानी मिलेगा। अगेन ये हरियाणा की सरकार ने स्टार्ट करा है और दो एटीएम के बीच में डिस्टेंस होगा 400 मीटर का। भारत ने अनाउंस करा है कि नेपाल तक एक रेलवे लाइन बिछाई जाएगी काठमांडू तक, तो ये बिहार से चलेगी। बिहार में कहां से चलेगी? ये चलेगी बिहार में रक्सौल से, रक्सौल, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और भारत और नेपाल मिलकर बना रहे हैं Arun three hydro electric power project. Google ने एक स्मार्ट स्पीकर बनाए हैं, क्या नाम है इनका? इनका नाम है गूगल होम। कौन सा कंट्री है जिसने ये कहा है कि वो ते, तेल और गैस का उत्पादन नहीं करेगा? पहले कहा था फ्रांस ने और अब कहा है अभी अभी न्यूजीलैंड ने। फ्रांस ने भी बंद कर दिया है, न्यूजीलैंड ने भी बंद कर दिया है। न्यूजीलैंड की प्रधानमंत्री हैं जैकिंडा आर्डन, फ्रांस के राष्ट्रपति हैं इमैनुअल मैक्रॉन। भारत ने जलियांवाला बाग मसाकर की वर्षगांठ उसको ऑब्जर्व करा तेरह अप्रैल को। ये जो है ये कौन सी वर्षगांठ थी? ये थी निन्यानवेवीं। उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ था जलियांवाला बाग हत्याकांड। जलियांवाला बाग है अमृतसर में, पंजाब में, और जनरल डायर ने गोलियां चलवाई थी तो लगभग हजार से ज्यादा लोग मारे गए थे। कौन सा शहर है जहां पे ग्यारहवां वर्ल्ड hindi कॉन्फ्रेंस आयोजित किया गया? इससे पिछला हुआ था दसवां जो भोपाल में हुआ था, और सबसे पहला हुआ था नागपुर में, सबसे पहला फर्स्ट एवर, और नागपुर में हुआ था सबसे पहला। तो आपको बताना है कि अभी कहां हुआ ग्यारहवां? ये हुआ Port Louis. Port Louis Mauritius की राजधानी है। और याद रखिए वर्ल्ड hindi डे मनाया जाता है दस जनवरी को, और hindi दिवस, राष्ट्रीय hindi दिवस मनाया जाता है चौदह सितंबर को। एशियन डेवलपमेंट बैंक के हिसाब से भारत का जीडीपी कितना ग्रो करेगा दो हज़ार अठारह उन्नीस में? हमारा जीडीपी ग्रो करेगा सेवन पॉइंट थ्री परसेंट। और पूछ लें आईएमएफ के हिसाब से तो आंसर है सेवन पॉइंट फोर परसेंट। उत्तर प्रदेश की सरकार ने एक चीनी के लिए इंटीग्रेटेड शुगर कॉम्प्लेक्स बनाने का निर्णय लिया है। चीनी परिसर कहां बनेगा ये? ये बनेगा पीलीभीत में। पीलीभीत, पीलीभीत से एक नदी भी निकलती है जिसको बोलते हैं गोमती। इसे ऋषि वशिष्ठ की बेटी भी बोलते हैं।
लखनऊ गोमती के किनारे। कौन सी सैटेलाइट है जो इसरो ने दागी नाविक प्रोग्राम को सपोर्ट करने के लिए? नाविक, ये हमारा खुद का जीपीएस प्रोग्राम है और याद रखिए रशिया और अमेरिका के अलावा कोई भी देश ऐसा नहीं है जिसके पास अपना जीपीएस हो। तो ये बहुत बड़ा प्रोग्राम है भारत का नाविक, और इसका नाम है I R N S S one I. NavIC की फुल फॉर्म क्या है? नेविगेशन विद इंडियन कॉन्सलेशन। ये तिरालीसवां मिशन है। ये एक कमेटी बनी है कॉर्पोरेट अफेयर मिनिस्ट्री द्वारा जो भारत में कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के जो कानून है उनको चेक करेगी। इस कमेटी की अध्यक्षता कौन करेगा? कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी मतलब जब कंपनी अपनी खुद की इच्छा से समाज कल्याण में पैसा लगाती है। इसकी अध्यक्षता करेंगे मनमोहन जुनेजा। इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है दुनिया के जो सबसे व्यस्त एयरपोर्ट है उनमें उसका स्थान क्या है? इसका स्थान है सोलह, और दुनिया का सबसे व्यस्त एयरपोर्ट है एच जे ए एयरपोर्ट अमेरिका में। इसका नाम है Hartsfield Jackson Atlanta international airport. Atlanta में उन्नीस सौ छियानवे में हुए थे ओलंपिक गेम्स। कौन सा इंस्टीट्यूट है जिसने एक फाइव जी रेडियो लेबोरेटरी बनाई है अभी अभी अपने कैंपस में? फाइव जी रेडियो लेबोरेटरी, इसको बनाने का श्रेय जाता है आईआईटी दिल्ली को। इसका नाम इन्होंने रखा है मीमो, यानी multiple input multiple output. Food standard and safety authority of India ने एक प्रोजेक्ट स्टार्ट करा है जिसमें जो स्कूल की प्रेयर होती है मॉर्निंग प्रेयर, अब वो आफ्टरनून में करवाई जाएगी, जिससे बच्चे धूप में खड़े रहे और उन्हें विटामिन डी मिले। इसका नाम क्या है? इसका नाम है प्रोजेक्ट धूप। याद रखिए ये मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ ने स्टार्ट नहीं करा है, ये स्टार्ट करा है एफएसएसएआई ने। कौन से राज्य के मुख्यमंत्री हैं जिन्होंने दुनिया का सबसे बड़ा सोलर पार्क बनाने का निर्णय लिया है? पांच हजार मेगावाट इसकी क्षमता होगी। अभी जो सबसे बड़ा है भारत का सोलर, अ, जो पावर वो है शक्ति स्थल कर्नाटक के टुमकुर में। अब बनेगा गुजरात में। गुजरात में कहां बनेगा? ये बनेगा ढोलेरा में। Indian Oil Corporation, Bharat Petroleum और हिंदुस्तान पेट्रोलियम मिलके इन्होंने एमओयू साइन करा है सऊदी अरामको के साथ। ये कौन सी ऑयल रिफाइनरी बनाने के लिए? ये है रत्नागिरी रिफाइनरी। इसमें आईओसीएल का हिस्सा है पचास परसेंट, बीपीसीएल और एचपीसीएल का है पच्चीस पच्चीस परसेंट, और रत्नागिरी है महाराष्ट्र में। वर्ल्ड हीमो, वर्ल्ड होम्योपैथी डे हम कब मनाते हैं? होम्योपैथी डे जो है ये मनाया जाता है दस अप्रैल को। क्यों? क्योंकि डॉक्टर सैमुअल हानेमान, इनका जन्मदिन होता है और ये, आ, इन्होंने होम्योपैथी स्टार्ट करा था जर्मनी में। दादा साहेब फाल्के अवार्ड पैंसठवें नेशनल फिल्म अवार्ड थे तो किसे मिला? ये मिला विनोद खन्ना को। और जूरी के चेयरमैन थे शेखर कपूर। जो जूरी थी जिसने डिसाइड करा अवार्ड किसे देने हैं, उसके चेयरमैन थे शेखर कपूर। और ये है मुख्य अवार्ड, आपको सिर्फ ये ऊपर के पांच याद रखने हैं। Best film feature film Village Rockstar, best actress Sridevi M O M Mom film के लिए, best actor Riddhi Sen Nagar Kirtan, best Hindi film Newton, special jury award Nagar Kirtan, best music direction A R Rahman. नीचे वाले ये याद नहीं रखने।
प्रधानमंत्री मोदी ने आयुष्मान भारत स्कीम के तहत पहला हेल्थ सेंटर कहां पे इनॉग्रेट करा है? यह करा इन्होंने, गांव का नाम है जंगला, बीजापुर, और बीजापुर है छत्तीसगढ़ में। और आयुष्मान भारत में 10 करोड़ परिवार उनको टारगेट किया गया है और सबको 5 लाख रुपए दिए जाएंगे साल में स्वास्थ्य बीमा के तौर पे। कौन सा राज्य है जिसने अपना इकहत्तरवां स्थापना दिवस मनाया 15 अप्रैल को? यह मनाया हिमाचल प्रदेश ने। हिमाचल प्रदेश बना था 15 अप्रैल 1948 को। कौन से राज्य की सरकार ने 50 करोड़ रुपए की लागत से Indian Institute of Information Technology Bodhjung Nagar में बनाने का निर्णय लिया है? यह निर्णय लिया है त्रिपुरा की सरकार ने। त्रिपुरा, ये मोहनपुर नाम की जगह पे बनेगा, जो बोधजंग नगर है ये मोहनपुर में है। पहले रैपर कौन बने जिनको पुलिट्जर प्राइज मिला है म्यूजिक के लिए? पुलिट्जर प्राइज म्यूजिक के लिए मिला। इनके गाने गाने का नाम है डैम और ये गाना गाया है केंड्रिक लमार ने। नागरिक उड्डयन मंत्री सुरेश प्रभु ने अनाउंस करा है कि कौन सा एयरपोर्ट है जिसे भारत का कार्गो हब बनाया गया। ये एयरपोर्ट है मोपा एयरपोर्ट और ये है गोवा में। पहले व्यक्ति कौन बने जिन्होंने बांग्ला चैनल को एक ही दिन में दो बार तैर के क्रॉस करा? टोटल इन्होंने 32 किलोमीटर की तैराकी करी है और इनका नाम है संपन शेलार। कौन से राज्य की सरकार ने choice based credit system start करा है, यानी आप अपनी मर्जी के सब्जेक्ट चूज कर सकते हो अंडर ग्रेजुएट लेवल पे? यह निर्णय लिया हरियाणा की सरकार ने। सरकार ने जो फेम स्कीम है उसका पहला चरण उसको एक्सटेंड कर दिया है कब तक? ये इन्होंने एक्सपेंड करा है 30 सितंबर 2018 तक। और फेम की फुल फॉर्म क्या है? Faster adoption and manufacturing of hybrid and electric vehicles. Bharat का टारगेट यह है कि 2030 के बाद भारत में कोई भी गाड़ी पेट्रोल और डीजल से ना चले, सिर्फ बिजली से चले। एनएसडीसी ने एमओयू साइन करा है एनपीसीआईएल के साथ। ये 500 युवाओं को ट्रेन करेगा कौन से न्यूक्लियर पावर प्लांट के लिए? ये न्यूक्लियर पावर प्लांट है कुंडनकुलम, रशिया की मदद से हमने बनाया है तमिलनाडु में, और ये तमिलनाडु के तिरुनेलवेली नाम की जगह पर है। तिरुनेलवेली। तमिलनाडु में एक न्यूक्लियर पावर प्लांट और है जिसको बोलते हैं कलपक्कम, और बाकी सारे जो दूसरे राज्यों के हैं वो भी आपको याद रखने हैं। रावत भाटा है, ये राजस्थान में है। एक न्यूक्लियर पावर प्लांट था मिथी वर्डी, ये गुजरात में बनने वाला था, गुजरात से शिफ्ट होकर आंध्र प्रदेश में बनेगा अभी। इनमें से कौन से कंट्री हैं जिन्होंने सीरिया पर, सीरिया के जो केमिकल अटैक के इलाके हैं उन पे अटैक करा? ये तीन कंट्री हैं यूएस, ब्रिटेन और फ्रांस। सीरिया की सरकार को ये हटाना चाहते हैं, जिस सीरिया के राष्ट्रपति हैं बशार अल असाद, लेकिन इनको प्रोटेक्ट कर रहा है ईरान, रशिया और टर्की। मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने उड़ीसा का दूसरा सबसे लंबा पुल उसका उद्घाटन करा। कौन सी नदी पे बना है ये? ये बना है इब नदी पे, इब रिवर, और ये संबलपुर डिस्ट्रिक्ट में है। उड़ीसा का जो स्टेट एनिमल है वो है सांबर।
कौन से भारत के खिलाड़ी हैं जिन्हें विजडन ने स्टैंड आउट फीमेल प्लेयर का अवार्ड दिया है? स्टैंड आउट फीमेल प्लेयर हैं मिथाली राज और स्टैंड आउट मेल प्लेयर हैं विराट कोहली। बिस्केट यात्रा का त्योहार कौन से देश में मनाया गया? बिस्केट यात्रा ये नए साल पे मनाया जाता है, इस देश का नया साल होता है ये बिस्केट यात्रा, ये मनाया गया नेपाल। नेपाल की राजधानी काठमांडू है। प्रधानमंत्री हैं खड़गा प्रसाद शर्मा ओली, राष्ट्रपति हैं विद्या देवी भंडारी। कौन सा कंट्री है जिसने फेंगुआन द्वितीय जीरो नाइन सैटेलाइट को दागा मौसम संबंधी फॉरकास्ट करने के लिए? ये दागा चाइना ने। कौन सा बैंक है जो भारत का दूसरा सबसे वैल्यूएबल बैंक बन गया है? इसने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को भी पीछे छोड़ दिया। पहले नंबर पे एचडीएफसी है, दूसरा है Kotak Mahindra bank. Raj Kapoor life time achievement award cinema में अपने योगदान के लिए महाराष्ट्र की सरकार ने किसे दिया है? यह अवार्ड मिला है मशहूर एक्टर धर्मेंद्र को। कौन से राज्य की सरकार ने क्वेस्ट स्टार्ट करा है? ये इन्होंने ट्राइबल डेवलपमेंट के लिए आदिवासी समुदाय के जो विकास है उसके लिए करा है क्वेस्ट। ये स्टार्ट करने वाला जो राज्य है वो है महाराष्ट्र। और क्वेस्ट की फुल फॉर्म भी है, फुल फॉर्म है quality evaluation, quality evaluation for sustainable transformation centre, in short QUEST. हमारे ट्राइबल अफेयर मंत्री हैं जुआल ओरम। कौन सा कंट्री है जिसने सरकारी नौकरियों में रिजर्वेशन को खत्म कर दिया है? यहां पे एक यूथ कुएक हुआ था, एक लोगों ने मिलकर आंदोलन करा और बांग्लादेश की सरकार ने इसको खत्म कर दिया। इनमें से शोरेंस्टीन जर्नलिज्म अवार्ड पत्रकारिता में अपने योगदान के लिए स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी से किसे मिला है? द वायर नाम की वेबसाइट है इनकी, ये है सिद्धार्थ वरदराजन। कौन सा कंट्री है जो बासठवां सिग्नेटरी मेंबर बना जिसने साइन कर दिए अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का हिस्सा बनने को, international solar alliance. International solar alliance जो है भारत और फ्रांस ने शुरू करा था, फिर दूसरे कंट्रीज में आते गए। COP 21 Paris agreement climate conference में ये जुड़ा था, वहां बना था। और इंटरनेशनल सोलर अलायंस का जो हेडक्वार्टर है वो है गुरुग्राम हरियाणा में। इसकी पहली मीटिंग हुई थी नई दिल्ली में और ये कंट्री है यूके। भारत की क्या rank है कॉमनवेल्थ इनोवेशन इंडेक्स में? तिरपन कंट्री में हमारी जो rank है वो है बहुत पीछे, दसवें नंबर पे, नंबर वन है यूके, नंबर वन है यूके। सरकार ने गोल्ड बॉन्ड स्टार्ट कर दी है उनका दो हज़ार अठारह उन्नीस के लिए सीरीज वन। तो इसमें आप एक ग्राम सोना तीन हजार एक सौ चौदह रुपये एक वो बॉन्ड खरीद सकते हो एक ग्राम का। इस पर इंटरेस्ट कितना मिलेगा आपको? आपको मिलेगा 2.5% इंटरेस्ट। याद रखिए मिनिमम इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हो एक ग्राम, मैक्सिमम कर सकते हो चार किलो। कौन से केंद्रीय मंत्री हैं जिन्होंने दर्पण नाम का एक लाइफ इंश्योरेंस ऐप लॉन्च करा है? ये लॉन्च करा संचार मंत्री मनोज सिन्हा ने। यूनाइटेड नेशन चाइनीज डे कब मनाया जाता है? ये 20 अप्रैल को मनाया जाता है। और आपको ये सारे याद रखने हैं लैंग्वेजेस वाले, this is very important. French के लिए 20 मार्च, चाइनीज के लिए 20 अप्रैल और तीन दिन बाद इंग्लिश और स्पेनिश के लिए 23 अप्रैल, रशियन 6 जून और अरेबिक 18 दिसंबर।
कौन सी स्पेस एजेंसी है जिसने चेस फॉर मिशन शुरू करा है इंटरस्टेलर मीडियम को स्टडी करने के लिए? चेस फॉर मिशन स्टार्ट करा है अभी अभी नासा ने। यहां पे चेस की फुल फॉर्म क्या है? Colorado high resolution Echelle stellar spectrograph. और डीएलआर बोलते हैं जर्मनी की स्पेस एजेंसी को, ईएसआर बोलते हैं यूरोपियन स्पेस एजेंसी को, रोस्कोस्मोस बोलते हैं रशियन स्पेस एजेंसी को, और एक देश है ग्रीस जिसने अपनी अपनी खुद की स्पेस एजेंसी बना ली अभी अभी, जिसका नाम है हेलेनिक स्पेस एजेंसी। कौन सा कंट्री है जहां पे 40 साल के बाद कोई फिल्म दिखाई गई? यहाँ पे जो थिएटर है उस पे बैन था, वो खत्म हो गया 40 साल के बाद। ये था सऊदी अरब में। और जो फिल्म दिखाई गई वो कौन सी थी? फिल्म जो दिखाई गई वो थी ब्लैक पैंथर। ब्लैक पैंथर। कौन से राज्य के मुख्यमंत्री ने अनाउंस करा है कि इनका जो राज्य है वो खुले में शौचमुक्त हो गया है? ये अनाउंस करा महाराष्ट्र ने। पहला था सिक्किम, फर्स्ट राज्य जो खुले में शौचमुक्त हुआ था वो था सिक्किम। कौन से राज्य की सरकार ने डिसाइड करा है संचार क्रांति योजना के तहत 50 लाख फ्री मोबाइल फोन बांटे जाएंगे, फ्री स्मार्टफोन? ये है डॉक्टर रमन सिंह, ये है छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री। और 50 लाख में से 5 लाख जो फोन मिलेंगे वो मिलेंगे स्कूल जो कॉलेज जाने वाले युवा हैं उन्हें। स्वाजीलैंड के राजा ने अपने देश का नाम पलट के स्वाजीलैंड से क्या रख दिया है? अब ये देश हो गया है ई स्वातिनी। ई स्वातिनी, इस देश का जो नया नाम है वो है ई स्वातिनी। इस देश की राजधानी है मबाबैन। उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने अटल अमृत अभियान, ये कौन से राज्य की कैशलेस हेल्थ स्कीम है उसको लॉन्च करा? ये स्कीम है असम की। इसमें 2 लाख रुपए तक का मेडिकल केयर मिलेगा उस व्यक्ति को जिसकी साल की इनकम 5 लाख से कम है। कौन सा राज्य है जहां पे शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब, अनुसूचित जाति और जनजातियों के खिलाफ क्राइम सबसे ज्यादा है? यह राज्य है बिहार। बिहार। और सबसे कम है वेस्ट बंगाल में। और याद रखिए, अगर पूछें शेड्यूल कास्ट के खिलाफ क्राइम सबसे ज्यादा कहां है तो आंसर है मध्य प्रदेश। शेड्यूल ट्राइब के खिलाफ आंसर है राजस्थान। शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब दोनों के खिलाफ आंसर है बिहार। क्यूबा के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? इनका नाम है मिगुएल डियल डियाज कनेल। और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि राउल कैस्ट्रो थे इससे पहले, और कैस्ट्रोज के अलावा पहली बार ऐसा है 1959 से जब कोई बना है। हमेशा कैस्ट्रो परिवार के ही कोई ना कोई रहे। डिफेंस प्लानिंग कमेटी बनी है अभी अभी, इसके चेयरमैन कौन बने हैं? ये है Ajit Doval, national security adviser, और ये भारत के जो सिक्योरिटी चैलेंजेस हैं उनको स्टडी करेगा। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना की डेडलाइन पहले थी 2022, अब कितनी है? अब है 2019, बड़ा इसे मतलब 3 साल आगे कर दिया गया है। कौन सा राज्य है जिसे मोस्ट फिल्म फ्रेंडली अवार्ड मिला? मोस्ट फिल्म फ्रेंडली अवार्ड ये मिला है अभी अभी मध्य प्रदेश की सरकार को। कौन से राज्य की police है जिसने पॉकेट कॉप प्रोजेक्ट स्टार्ट करा है? इसमें जो लगभग 5000 मुजरिम हैं उनका डेटाबेस तैयार किया जाएगा और इस राज्य की police जो है उसे दिया जाएगा। ये स्टार्ट करा है अभी अभी गुजरात की सरकार ने, विजय रूपानी है यहाँ के सीएम। इनमें से चाइना में होने वाला जो वर्ल्ड कप है, फीबा बास्केटबॉल वर्ल्ड कप 2019, इसका शुभंकर कौन होगा? इस शुभंकर का नाम है सन ऑफ ड्रीम्स ड्रैगन।
आजीवन योगदान के लिए अपने मीडिया में ऑल इंडिया मैनेजमेंट एसोसिएशन द्वारा सम्मानित किसे किया गया? ये बेनेट कॉलमैन कंपनी की चेयरमैन है, इनका नाम है इंदु जैन। एनसीसी का डायरेक्टर जनरल कौन बना है? एनसीसी नेशनल कैडेट कॉर्प्स, इनका मैस्कॉट, इनका जो मैस्कॉट नहीं, जो इनका मोटो है वो है यूनिटी एंड डिसिप्लिन। इनका नाम है PP Malhotra, general lieutenant general PP Malhotra. कौन से राज्य की सरकार ने हीमोफीलिया जागृति नाम का मैगजीन शुरू करा है हीमोफीलिया के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए? यह करा है गुजरात की, गुजरात के जो असेंबली स्पीकर हैं राजेंद्र त्रिवेदी, उन्होंने। यह पूछा है कि कौन से राज्य के असेंबली स्पीकर ने लॉन्च करा, तो आंसर है गुजरात के जो असेंबली स्पीकर हैं राज, राजेंद्र त्रिवेदी, उन्होंने लॉन्च करा। ये तीन महीने में एक बार मैगजीन आएगी। कौन सा हॉस्पिटल है जिसे कायाकल्प अवार्ड के तहत बेस्ट फर्स्ट प्राइज मिला है? कायाकल्प अवार्ड्स के तहत यह है एम्स नई दिल्ली, और दूसरा नंबर पर रहा पीजीआई चंडीगढ़। प्रधानमंत्री मोदी ने सिविल सर्विसेज अवार्ड्स दिए अभी अभी, ये कितनी कैटेगरीज में दिए? ये दिए इन्होंने चार प्रोग्राम्स को इंप्लीमेंट करने के लिए। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के लिए, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के लिए अवार्ड मिला वेस्ट त्रिपुरा और महाराष्ट्र के बीड को और वेस्ट त्रिपुरा को। दूसरा मिला प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन और रूरल, तो रूरल के लिए मिला मध्य प्रदेश के नीमच को और हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा को। इसके अलावा अर्बन के लिए प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन के लिए मिला पौंडीचेरी और ग्रेटर हैदराबाद म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन को, और एक मिला दीनदयाल उपाध्याय कौशल्य विकास योजना के लिए, ग्रामीण कौशल्य योजना के लिए ये मिला असम के धेमाजी और तेलंगाना के करीमनगर को। कौन से राज्य के मुख्यमंत्री ने अनाउंस करा है कि जो खिलाड़ी हैं इस राज्य के उन्हें दो परसेंट रिजर्वेशन मिलेगा? ये अनाउंस करा तेलंगाना के मुख्यमंत्री चंद्रशेखर राव ने। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान ये मध्य प्रदेश के कौन से गांव से शुरू करा है? ये गांव है रामनगर गांव, और रामनगर गांव है मांडला डिस्ट्रिक्ट में, मांडला डिस्ट्रिक्ट में नर्मदा नदी के किनारे। अभी अभी एक ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स बनाया है, ये बनाया है नागरिक परिवहन मंत्रालय ने। ये भारत में सारे राज्यों में रोड टैक्स जो लगेगा उस पर चर्चा करेगा कि रोड टैक्स होना चाहिए एक ही जैसा, यूनिफॉर्म। इस कमेटी के अध्यक्ष कौन बने हैं? इसके अध्यक्ष बने हैं राजस्थान के ट्रांसपोर्ट मंत्री यूनुस खान। कौन से इंस्टीट्यूट के वैज्ञानिक हैं जिन्होंने चिकनगुनिया से लड़ने के लिए, इसके उपचार के लिए एक मॉलिक्यूल बनाया है? यह मॉलिक्यूल बनाया आईआईटी रुड़की के वैज्ञानिकों ने, इसका नाम रखा है पेप वन। चिकनगुनिया भी एडिस इजिप्टी मॉस्किटो के काटने से फैलता है, यह वही मच्छर है जिसके काटने से डेंगू फैलता है। कौन से राज्य ने प्रधानमंत्री सहज बिजली हर घर योजना यानी सौभाग्य योजना के तहत नब्बे हजार घरों को 31 मार्च 2019 तक विद्युत विद्युतीकरण उनका करने का निर्णय लिया है, उनको इलेक्ट्रीफाई करने का निर्णय लिया है? यह राज्य है नागालैंड। नागालैंड की राजधानी है कोहिमा। निफ्यू रियो यहाँ के मुख्यमंत्री हैं और यहाँ पे इंटांकी नेशनल पार्क है, हॉर्नबिल फेस्टिवल भी है।
Guillermo Cano press freedom prize किसे मिला है? ये अवार्ड मिला महमूद अबू जीद को और ये इजिप्ट के हैं। Guillermo Cano press freedom award दिया जाता है पत्रकारिता में बहादुरी के लिए। कौन सी कंपनी है जो पहली आईटी कंपनी बनी भारत की जिसने 100 बिलियन डॉलर का मार्केट कैप क्रॉस करा? ये कंपनी है टीसीएस, एचडीएफसी बैंक और रिलायंस इंडस्ट्रीज, लेकिन ये आईटी कंपनी पूछी है तो वो है टीसीएस। इंग्लिश लैंग्वेज डे 23 अप्रैल को मनाया गया। ये किसका बर्थडे और डेथ डे दोनों होता है? ये बर्थडे और डेथ डे होता है विलियम शेक्सपियर का। मणिपुर में कौन सी जगह है जो भारत का पहला कैशलेस आइलैंड बन गया है? इसका नाम है करांग और ये बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट से अलग हुआ था और मणिपुर जो है इसकी राजधानी है इम्फाल। यहाँ पे एक लोकटक लेक है। कौन सा कंट्री है जहां पे सबसे ज्यादा जो इस देश के बाहर रहने वाले लोग हैं उन्होंने पैसा भेजा? 69 बिलियन डॉलर भेजे 2017 में। नंबर 1 है इंडिया, नंबर 2 है China. Life time achievement award Dada Saheb Phalke excellence award जो दिए गए उसमें किसे मिला? ये अवार्ड मिला सिमी गरेवाल को जो मशहूर एक्ट्रेस थी। और ये सारे अवार्ड हैं, आपको बस ये याद रखने हैं ऊपर के चार। बेस्ट एक्टर मिला Shahid Kapoor, best actress critics Aditi Rao Hydari, pride of Indian cinema मिला संजय दत्त को और best actor people's choice award मिला रणवीर सिंह को। दुनिया की सबसे बूढ़ी जो लेडी थी, 118 साल उम्र थी इनकी, इनका निधन हो गया। ये कहाँ से थी? ये जापान से थी। और जापान में 67,000 के आसपास लोग हैं, 67,000 से ज़्यादा लोग हैं जो 100 साल से उम्र के ज़्यादा हैं। मशहूर डीजे अवीसी, इनका असली नाम था टिम बर्गलिंग, ये कहाँ के थे? इनका निधन हो गया। ये स्वीडन के थे। इनके दो गाने बहुत फेमस थे, एक तो था वेक मी अप और दूसरा था, एक तो था वेक मी अप और एक था लेवल्स। इजिप्ट के पहले खिलाड़ी कौन बने जिन्हें best English footballer of the year यानी ईपीएल के बेस्ट खिलाड़ी का अवार्ड मिला? इनका नाम है मोहम्मद सलाह। ये लिवरपूल फुटबॉल क्लब के लिए खेलते हैं। अभी अभी एक कमेटी बनाई गई जो लीगल इश्यूज के ऊपर एडवाइस देगी ministry of women and child development को, खासकर जो पैटर्नल डिस्प्यूट जो होती है, पेरेंटल डिस्प्यूट, उनके कारण जो बच्चे एक जगह से दूसरी जगह जाना होता है तो उसके कारण जो इंटर कंट्री रिमूवल और रिटेंशन होता है बच्चों का, उस पर इस कमेटी की अध्यक्षता किसने की? इनका नाम है राजेश बिंदल और ये पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट के पूर्व जज हैं। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की पहली वुमेन फायर फाइटर कौन बनी? इनका नाम है तानिया सन्याल और एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के चेयरमैन है गुरु प्रसाद मोहपात्रा। कौन सा ग्राम पंचायत है भारत का जिसे भारत का बेस्ट ग्राम पंचायत का अवार्ड मिला है? ये अवार्ड मिला दिगंबरपुर को। ये साउथ 24 परगना के जो वेस्ट बंगाल का डिस्ट्रिक्ट है उसमें पड़ता है ग्राम पंचायत। वर्ल्ड बैंक के हिसाब से दुनिया में पिछले 4 सालों में जितने भी बैंक अकाउंट खोले गए उसके भारत में कितने खोले गए? भारत में उसके 55% खोले गए। टोटल 51.4 करोड़ बैंक अकाउंट खोले गए पिछले 4 सालों में पूरी दुनिया में। इनमें से कौन से इंडियंस हैं जिन्हें दुनिया के 50 सबसे ग्रेटेस्ट लीडर्स में फॉर्चून मैगजीन ने कहा है? ये हैं इंदिरा जयसिंह, मुकेश अंबानी और बालकृष्ण दोषी। सो आंसर है 1, 2 एंड 4।
कौन सा शहर है जो भारत का पहला शहर बना जहां पे अगर बिजली चली जाए तो जो कस्टमर्स हैं उन्हें उसका मुआवजा दिया जाएगा अनशेड्यूल्ड पावर कट्स के लिए? ये अनाउंस करा अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली में। कौन सा स्मार्ट सिटी है जो भारत का पहला सिटी बना है जहां पे दिन में जितनी भी बिजली चलती है वो सारी रिन्यूएबल एनर्जी होती है? ये है दीव, दमन दीव की राजधानी दीव। आदिलाबाद डोकरा को ज्योग्राफिकल इंडिकेटर टैग मिल गया है, ये कौन से राज्य का है? तो आदिलाबाद जगह है तेलंगाना में। और एक और है वारंगल के जो कारपेट हैं उन्हें भी मिला है ज्योग्राफिकल इंडिकेटर टैग। सो ये था वीडियो। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। काफी ज्ञानवर्धक वीडियो होता है, जो मेरा बेस्ट वीडियो होता है महीने का वो होता है ये। अगर आपने ये देख लिया तो आप वाकई में बहुत कॉन्फिडेंट महसूस करेंगे, बहुत कॉन्फिडेंस लेकर आप exam में जाएंगे। इस वीडियो पे जो भी आपकी प्रतिक्रिया है मैं जानना चाहूंगा, और आपसे बस इतनी रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करें, दूसरों तक भी ये जो ज्ञान का प्रवाह है ये जाने दें, और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। अगर आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलता तो इसका मतलब आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ। सब्सक्राइब अगर आप करेंगे तो फिर आपको कोई भी नोटिफिकेशन आप मिस नहीं करेंगे। तो बहुत इंपॉर्टेंट 15 वीडियोस हम लगभग डालते हैं रोज अपने चैनल पे, फ्री ऑफ कॉस्ट। आप उनका इस्तेमाल करके अपने गंतव्य तक पहुंच सकते हैं। Thank you so much.